नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सेवन की साइंस का chapter thirteen motion and time. जब कोई चीज़ चल रही होती है तो हम कहते हैं कि वो मोशन में है। जैसे कि अगर रेलगाड़ी चल रही है, ट्रेन चल रही है, तो हम कहेंगे कि ट्रेन मोशन में है। वैसे ही अगर रोड पे कार चल रही है तो हम कहते हैं कि कार मोशन में है। मोशन का हिंदी में मतलब है चाल, मतलब किसी चीज़ का चलना मोशन को दिखाता है, और टाइम हम जानते हैं, टाइम समय को कहते हैं। तो कोई चीज़ चलती है और उसमें किस तरह समय लगता है, ये दोनों किस तरह से रिलेटेड हैं, जुड़े हुए हैं, इसी के बारे में है ये पूरा चैप्टर। आइए इसे शुरू करते हैं। In class six you learn about different types of motions. हमने क्लास सिक्स में अलग-अलग तरह के मोशन के बारे में पढ़ा है, जैसे सर्कुलर मोशन, जब कोई चीज़ ऐसे गोल-गोल घूमती है तो हम कहते हैं कि वो सर्कुलर मोशन में है, या फिर मोशन इन स्ट्रेट लाइन, जब कोई चीज़ सीधी लाइन में चल रही होती है तो हम कहते हैं कि वो स्ट्रेट लाइन में चल रही है, सीधी लाइन में चल रही है। तो इस तरह के मोशन के बारे में हमने क्लास सिक्स में पढ़ा है। You learn that a motion could be along a straight line, it could be circular और पीरियोडिक। तो हमने इन तीन तरह के मोशन के बारे में जाना है। एक वो मोशन जो स्ट्रेट लाइन में हो, कोई चीज सीधी लाइन में चल रही हो, जैसे कार एक स्ट्रेट रोड पे चल रही हो तो हम कहेंगे कि कार का मोशन स्ट्रेट लाइन में है। उसी तरह अगर कोई चीज़ एक सर्कुलर पाथ में चल रहा हो तो हम कहेंगे कि उसका मोशन सर्कुलर है। एग्जाम्पल के लिए जैसा कि हम सोलर सिस्टम में देखते हैं कि सन के चारों तरफ सारे प्लैनेट्स मूव कर रहे होते हैं, तो ये एक सर्कुलर मोशन का एग्जाम्पल है। उसी तरह अगर हम पीरियोडिक मोशन की बात करें तो घड़ी में जो पेंडुलम लगा होता है वो पहले एक सिरे पर फिर दूसरे सिरे पर जाता है और ये काम बार-बार हो रहा होता है, इसीलिए हम इसे पीरियोडिक मोशन कह सकते हैं, जो कि एक समय के बाद रिपीट हो। तो इस तरह के मोशन के बारे में हमने क्लास सिक्स में पढ़ा है। Can you recall these three types of motion? तो हाँ, हम इस तीन तरह के मोशन को याद कर पा रहे हैं। आइए देखें table thirteen point one. Table thirteen point one gives some common example of motions. Identify the types of motion in each case. यहाँ मोशन के कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, तो ये मोशन कैसे हैं इन्हें हमें पहचानना है। जैसे कि पहला टाइप है कि soldier in a march past. एक सिपाही जब मार्च पास्ट में चल रहा होता है तो उसका मोशन कैसा है, वो सीधी लाइन में मार्च पास्ट करता है। मान ले अगर वो मुड़ता भी है फिर भी वो सीधे ही चलता है, वो अपना डायरेक्शन चेंज करने के बाद भी सीधे चलता है, यहाँ भी सीधे ही चल रहा था। तो इसका मतलब है कि सिपाही जब मार्च पास्ट कर रहा होता है तो उसका मोशन स्ट्रेट लाइन वाला होता है ओवरऑल। उसी तरह दूसरा एग्जाम्पल है bullock cart moving on a straight road. एक बैलगाड़ी एक सीधी सड़क पे जब चल रही होती है तो बैलगाड़ी का मोशन कैसा है, स्ट्रेट लाइन की तरफ है। तो यहाँ हमें तीन ऑप्शन दे रखे हैं कि ये मोशन या तो स्ट्रेट लाइन वाला होगा, या तो सर्कुलर वाला होगा, या पीरियोडिक होगा। तो इन दोनों में हमने पहचाना कि ये पहला वाला है मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन, इसलिए मैंने यहाँ लिख रखा है। अब तीसरा एग्जाम्पल है hands of an athlete in a race. जब एक धावक जो रेस में दौड़ता है, एथलीट, वो जब दौड़ रहा होता है तो उसके हाथ का मोशन कैसा होता है? जब एथलीट दौड़ेगा तो वो अपना हाथ कभी पीछे लाएगा, फिर आगे को ले जाएगा, फिर पीछे लाएगा, फिर आगे को ले जाएगा। मतलब वो इस मोशन को रिपीट करता है। एथलीट के हाथ का मोशन रिपीट होता है एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के बाद, एक दिए गए समय के बाद उसके हाथ का मोशन रिपीट होता है। इसलिए हम कहेंगे कि ये पीरियोडिक मोशन है, एक पीरियड के बाद, एक टाइम पीरियड के बाद खुद को रिपीट कर रहा है। अच्छा, अब साइकिल में जो हम पैडल चलाते हैं जिससे हमारा साइकिल आगे जाता है, तो वो कैसा मोशन है? तो वो हम बिल्कुल गोलाकार पैडल चलाते हैं, एक सर्कल के फॉर्म में हमारा पैडल चलता है, इसलिए ये सर्कुलर मोशन का एग्जाम्पल हुआ। वहीं अगला एग्जाम्पल है सन के जो चारों तरफ पृथ्वी घूम रही है, अर्थ रिवॉल्व कर रही है सन के चारों तरफ, तो ये कैसा मोशन है? तो इसका पाथ चूंकि सर्कुलर है इसलिए ये सर्कुलर मोशन कहलाएगा। अगला है मोशन ऑफ स्विंग। सिलाई मशीन का जो मोशन है, एक बार सिलाई मशीन का निडल कपड़े के अंदर जाता है, फिर बाहर आता है और फिर से अंदर जाता है, और ये प्रोसेस लगातार रिपीट होता है चूंकि, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये एक पीरियोडिक मोशन है, बार बार खुद को रिपीट कर रहा है, एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम के बाद खुद को रिपीट कर रहा है। उसी तरह अगर पेंडुलम के मोशन की बात करें तो घड़ी में जो भी पेंडुलम है वो एक पॉइंट पे आता है, फिर दूसरे पॉइंट पे जाता है, फिर वापस उसी पॉइंट पे आता है। तो पेंडुलम का मोशन भी खुद को एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम के बाद रिपीट कर रहा है और वो सर्कुलर नहीं है, इसलिए हम उसे पीरियोडिक मोशन कह रहे हैं। It is a common experience that the motion of some objects is slow while that of some objects is fast. हमने ये चीज़ों को देखकर अनुभव किया है कि कुछ चीज़ें फास्ट मूव कर रही होती हैं, तेज़ चल रही होती हैं, वहीं कुछ चीज़ें धीरे चल रही होती हैं। तो अब हम इस स्लो और फास्ट का पता कैसे लगाते हैं, इसके बारे में है ये हमारा section 13.1। We know that some vehicles move faster than others. हम जानते हैं कि सड़क पे जो गाड़ियाँ चलती हैं उनमें से कुछ गाड़ियाँ दूसरे गाड़ियों के मुकाबले ज़्यादा तेज़ चलती हैं, कुछ गाड़ियाँ धीरे चलती हैं। Even the same vehicle may move faster or slower at different times. एक खास गाड़ी भी एक समय पे तेज और दूसरे समय पे धीरे चल सकती है। ये चलाने वाले के ऊपर है कि वो गाड़ी को तेज चलाए या धीरे चलाए। अगर हम बाहर से देखेंगे तो हमें लगेगा कि एक समय पे वो गाड़ी काफ़ी तेज चल रही थी, अभी वो गाड़ी धीरे धीरे चल रही है। Make a list of ten objects moving along a straight path. Straight path में, स्ट्रेट लाइन में मूव करने वाले दस ऐसे ऑब्जेक्ट की एक लिस्ट बनाइए। इसमें से तो सबसे पहला आपका कार हो गया या कोई भी व्हीकल जो स्ट्रेट पाथ में चलता है। ऐसे और भी ऑब्जेक्ट्स जो आप इमेजिन कर पा रहे हैं जो स्ट्रेट पाथ में चलते होंगे, उनकी एक लिस्ट बनाइए।
Group the motion of these objects as slow and fast. अब ये जो 10 ऑब्जेक्ट्स की लिस्ट आपने बनाई है जो स्ट्रेट लाइन में मूव करते हैं, ये आपके हिसाब से तेज चलने वाले हैं कि स्लो चलने वाले हैं? जैसे कि अगर एग्जांपल लें कार और बुलॉक कार्ट का, जो स्ट्रेट लाइन में चलेंगे तो बैलगाड़ी धीरे चलेगी और कार तेज चलेगा, तो कार के लिए हम फास्ट कह सकते हैं और बुलॉक कार्ट के लिए हम स्लो कह सकते हैं। तो इसी तरह दसों ऑब्जेक्ट्स जो आपने लिस्ट किए वे फास्ट हैं कि स्लो हैं, ये बताने की कोशिश कीजिए। How did you decide which object is moving slow and which one is moving fast? तो ये हमने कैसे डिसाइड किया कि बैलगाड़ी धीरे चलेगी और कार तेज चलेगा? ये हमने अपने अनुभव से डिसाइड किया। हमने देखा है कि बैलगाड़ी आमतौर पर धीरे धीरे चलती है और कार आमतौर पर तेज चलती है, इसलिए हम कह रहे हैं कि कार तेज चलने वाली गाड़ी है, बैलगाड़ी धीरे धीरे चलने वाली गाड़ी है। If vehicles are moving on a road in the same direction, we can easily tell which one of them is moving faster than the other. अगर एक रोड पे गाड़ियाँ एक साथ चल रही हों तो हम पहचान कर कह सकते हैं कि कौन गाड़ी तेज चल रही है और कौन गाड़ी धीरे चल रही है। जो गाड़ी आगे निकल जाएगी वो ऑब्वियसली तेज चल रही होगी और जो गाड़ी पीछे छूट जाएगी वो गाड़ी जरूर ही धीरे चल रही होगी। Let us look at the motion of vehicles moving on a road. अब रोड पे गाड़ियां किस तरह चलती है, आइए उसके मोशन को देखें। इस एक्टिविटी 13.1 में गाड़ियां रोड पर यहाँ चल रही हैं और इनके मोशन को हम एक्टिविटी 13.1 में ऑब्जर्व करने वाले हैं। लुक एट फिगर 13.1, यह है हमारा फिगर 13.1। इसमें रोड पे एक ही डायरेक्शन में चल रही बहुत सारी गाड़ियां हैं। Vehicles moving in the same direction on a road, सारी गाड़ियां एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही हैं। It shows the position of some vehicles moving on a road in the same direction at some instant of time. तो ये जो इमेज है वो किसी एक गिवन टाइम पे, मतलब कोई एक समय हम ले लें, उस समय पे गाड़ियों का क्या पोजीशन था रोड पे वो डिनोट करता है, दिखाता है। Now look at figure 13.2, it shows the position of the same vehicles after some time. मतलब 13.1 एक पहले की इमेज है और 13.2 उसके कुछ समय बाद की इमेज है। गाड़ियां वही हैं लेकिन इनका पोजीशन बदल गया है। आप देखेंगे कि ये जो हरी वाली गाड़ी है ये आगे आ गई है, इस पिछले वाले इमेज में हरी वाली गाड़ी पीछे थी, तो जरूर ही ये बाद की इमेज है और ये पहले की इमेज है। From your observation of the two figures answer the following question. इन दो फिगर को ऑब्जर्व करने के बाद, ये पहले वाली और ये दूसरे वाली फिगर को ऑब्जर्व करने के बाद हम इन क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि which vehicle is moving the fastest of all. इन सभी गाड़ियों में सबसे तेज कौन चल रही है?
तो वो गाड़ी जो पहले पिक्चर में सबसे पीछे रही होगी और दूसरे पिक्चर में सबसे आगे आ गई होगी, वो गाड़ी निश्चित ही सबसे तेज चल रही होगी। तो वैसी गाड़ी को अगर हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें तो मुझे तो लग रहा है कि ये जो हरी वाली गाड़ी है ये पहले काफ़ी पीछे थी और नेक्स्ट इमेज में ये काफ़ी आगे आ गई है। तो मान लेते हैं कि हरी वाली गाड़ी सबसे तेज चल रही है। The distance moved by the object in a given interval of time can help us to decide which one is faster और स्लोअर। एक निश्चित समय में, एक गिवन इंटरवल ऑफ टाइम में, मान लेते हैं 10 सेकंड में या 15 सेकंड में या 1 मिनट में किसी गाड़ी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, कितनी दूरी तय की है, ये उसकी स्पीड को दिखाता है। मतलब वो गाड़ी तेज चल रही है कि स्लो चल रही है, हम इस बात से डिसाइड कर सकते हैं कि एक गिवन टाइम में, 1 मिनट में या 15 सेकंड में वो गाड़ी दूसरे गाड़ियों की तुलना में कितना डिस्टेंस कवर करती है। ये जानने के बाद हम उसका स्पीड बता सकते हैं। तो वो फास्टर है या स्लोअर है, इसी फैक्ट से हम डिसाइड कर सकते हैं। For example, imagine that you have gone to see off your friend at the bus stand. Example के लिए सोचिए कि आप अपने दोस्त को बस स्टैंड पे छोड़ने गए थे। Suppose you start pedalling your bicycle at the same time as the bus begins to move. Bus stand पे आप अपने दोस्त को छोड़ने गए थे, आप साइकिल से गए थे, तो जैसे ही बस ने मूव करना शुरू किया आपने भी अपने साइकिल को पैडल करना शुरू किया। लेकिन 5 मिनट के बाद the distance covered by you after 5 minutes would be much smaller than that covered by the bus. 5 minute बाद जितना डिस्टेंस बस कवर करेगी उससे काफ़ी कम डिस्टेंस आप कवर कर पाएंगे अपनी बाइसिकल से। Would you say that the bus is moving faster than the bicycle? तो इस केस में आप क्या कहेंगे? यही ना कि बस ज़्यादा तेज चल रही है और मेरी साइकिल धीरे चल रही है। बस फास्टर है और मेरी साइकिल स्लोअर है। We often say that faster vehicle has higher speed. हम अक्सर ऐसा कहते हैं कि जो गाड़ी तेज चलती है उसकी स्पीड ज़्यादा है। मतलब हमने डिसाइड किया कि ये गाड़ी तेज चल रही है, इसका मतलब यही है कि उसकी स्पीड ज़्यादा है। इस स्पीड टर्म को हम ग्रेट डिटेल में देखने वाले हैं, अभी के लिए इसे ज़रा पार्क करते हैं। In a 100 metre race it is easy to decide whose speed is the highest. अगर एक 100 मीटर की रेस हो तो उसमें हम आसानी से डिटरमाइन कर पाते हैं, डिसाइड कर पाते हैं कि कौन सबसे तेज दौड़ा। जो सबसे पहले पहुंचेगा वो सबसे तेज दौड़ा। One who takes shortest time to cover the distance of 100 metres has the highest speed. वह आदमी जो इस 100 मीटर को कवर करने के लिए सबसे कम समय लेगा, सबसे पहले पहुंच जाएगा डेस्टिनेशन पे, वो इस 100 मीटर की रेस में सबसे तेज दौड़ा। यही मतलब है। तो ये कोई कितना तेज दौड़ा या फिर कोई गाड़ी कितनी तेज चल रही है, कोई गाड़ी कितनी धीरे चल रही है, इसको हम नापते हैं, मापते हैं। जो उसका यूनिट है वही है speed. Speed degree of fastness और स्लोनेस दिखाती है कि कोई गाड़ी कितनी तेज चल रही है। इस चीज को हम डिनोट करते हैं स्पीड के टर्म्स में। तो ये स्पीड क्या है, आइए देखें section 13.2 speed. You are probably familiar with the word speed. Speed हमने बहुतों बार सुना है, हम इससे फैमिलियर हैं। In the examples given above, a higher speed seem to indicate that a given distance has been covered in a shorter time. ऊपर के अगर 100 मीटर रेस वाले एग्जाम्पल को देखें तो इसमें डिस्टेंस ऑलरेडी गिवन है, मतलब 100 मीटर का डिस्टेंस फिक्स्ड है। इस 100 मीटर के डिस्टेंस को जो एथलीट, जो दौड़ने वाला आदमी सबसे कम समय में कंप्लीट कर लेगा, कवर कर लेगा, तो हम कहेंगे कि उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा थी। मतलब गिवन डिस्टेंस को, गिवन 100 मीटर के डिस्टेंस को जो सबसे कम समय में कवर करेगा, सबसे कम टाइम लेगा इसे कवर करने के लिए, हम कहेंगे कि उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा थी। मतलब इस तरह हायर स्पीड को हम डिनोट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। वही हायर स्पीड को डिनोट करने का एक दूसरा साधन भी है, वो कुछ इस तरह कि इस बार डिस्टेंस को फिक्स न किया जाए, इस बार टाइम को फिक्स कर लिया जाए। 5 मिनट में बस कितनी दूर गई और 5 मिनट में बाइसिकल कितनी दूर गई। तो अगर हम इसे कंपेयर करके देखेंगे तो पाएंगे कि 5 मिनट में बस काफ़ी दूर चली गई और 5 मिनट में बाइसिकल काफ़ी कम दूर गई। टाइम फिक्स करने के बाद जो सबसे ज़्यादा डिस्टेंस चल पाए उसके बारे में हम कहेंगे कि उसकी स्पीड ज़्यादा होगी। उसी बात को यहाँ कहा गया है कि a larger distance covered in a given time. Time fix करने के बाद जो ऑब्जेक्ट या जो भी व्हीकल सबसे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर पाई उसके बारे में हम कहेंगे कि उसकी स्पीड ज़्यादा थी। The most convenient way to find out which of the two or more object is moving faster is to compare the distances moved by them in a unit time. मतलब एक गिवन टाइम में, मतलब टाइम को फिक्स करके, जैसे कि 5 मिनट में बाइसिकल और बस को हमने कंपेयर किया, उसी तरह टाइम को फिक्स करके डिस्टेंस को कंपेयर करना ये काफ़ी आसान होता है हमारे लिए स्पीड कैलकुलेट करते वक्त। Thus, if we know the distance covered by the two buses in 1 hour, we can tell which one is faster. एक घंटे का टाइम अगर फिक्स कर दें और दो बसों के बारे में हम जानें कि किस बस ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो जो बस ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर पाएगी एक घंटे में, हम उस बस के बारे में कहेंगे कि उस बस की स्पीड ज़्यादा थी। गिवन टाइम में जो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी मतलब उसका स्पीड ज़्यादा था। We call the distance covered by an object in a unit time as the speed of the object. ये आपके स्पीड की डेफिनेशन है। एक यूनिट टाइम में मतलब एक गिवन टाइम में कोई ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रेवल करती है, स्पीड इसी बात को दिखाता है। When we say that car is moving with a speed of 50 kilometres per hour, it implies that it will cover a distance of 50 kilometres in one hour. Speed को हम इसी तरह तो बताते हैं कि कार की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है। स्पीड को इसी तरह बताया जाता है। तो इसका मतलब यही होता है कि कार एक घंटे में 50 किलोमीटर 50 किलोमीटर चलेगी। कार की ये स्पीड है। 50 किलोमीटर का डिस्टेंस ये एक घंटे में कवर करेगी। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि however a car seldom moves with a constant speed for one hour. कि 50 किलोमीटर एक घंटा तो हमने बता दिया कार की स्पीड है, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है कि कार कॉन्स्टेंटली लगातार 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही हो, क्योंकि भारतीय सड़क के बारे में आप जानते हैं ये हर जगह अच्छी नहीं होती। हो सकता है बीच में सड़क खराब हो तो गाड़ी की जो स्पीड है वो कम हो जाएगी, हो सकता है कहीं सड़क अच्छी हो तो गाड़ी की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा भी हो सकती है, 60 kilometre per hour, 80 kilometre per hour, है ना। तो किसी कार के बारे में जनरली अगर कहा जा रहा है कि कार की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है तो ये एवरेज स्पीड है, मतलब ये कार की स्पीड कभी ज़्यादा भी हुई कभी कम भी हुई, लेकिन हमने इसका एवरेज निकाला, ओवरऑल स्पीड निकाला, तो हमने ये पाया कि कार की almost speed 50 kilometre per hour रही इस एक घंटे में। तो इस स्पीड को कैलकुलेट करने के लिए हम डिस्टेंस वाला फॉर्मूला अपनाते हैं कि एक घंटा दिया हमने कार को और कार कितना डिस्टेंस कवर कर पाई उसके हिसाब से हम स्पीड बता देते हैं। We usually consider only the total distance covered by it in one hour. एक घंटे को अगर यूनिट टाइम लिया जाए तो एक घंटे में कितना डिस्टेंस कवर कर पाती है वो कार, हम कह देंगे कि वो उसकी स्पीड है। We do not bother whether the car has been moving with a constant speed और not during that hour. तो अगर हम कहते हैं कार के बारे में कि कार की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है, तो इसमें हम इस बात का ध्यान नहीं रखते कि कार पूरे।
उस एक घंटे में 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही थी कि नहीं? ऑब्वियसली नहीं चल रही होगी, क्योंकि कार स्टार्ट होगी तो धीरे धीरे चलेगी, रास्ते में रुकावट होगी तो कार रुकेगी, और अगर रास्ता कहीं साफ है तो कार 50 किलोमीटर से ज़्यादा भी तेज चलेगी। तो यहाँ जो बताया जा रहा है वो एवरेज स्पीड है, और इसे यहाँ लिखा भी गया है कि the speed calculated here is actually the average speed of the car. सारे जो स्पीड चेंजेस हुए उसका एवरेज बताता है ये स्पीड जो हम एक घंटा देकर कार के डिस्टेंस वाली तरकीब निकालते हैं, ये हमारा एवरेज स्पीड को डिनोट करता है। In this book we shall use the term speed for average speed. तो इस बुक में जहां भी अगर स्पीड की बात हो तो हम एवरेज स्पीड की ही बात कर रहे होंगे। तो यहाँ पे आप एवरेज स्पीड और स्पीड को एक ही मानकर चलिए। So for us the speed is the total distance covered divided by the total time taken. Speed अगर निकालनी हो तो किसी ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया और कितना टाइम लिया। जैसे कि कार ने 50 किलोमीटर ट्रेवल किया, मतलब 50 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर किया और एक घंटे टाइम लिया। तो हम कार के बारे में कह सकते हैं कि कार की स्पीड 50 किलोमीटर्स पर आवर है, मतलब एक घंटे में 50 किलोमीटर। पर का मतलब हर घंटे, हर घंटे 50 किलोमीटर। तो ये आपके स्पीड का फॉर्मूला है, speed equal to total distance covered upon total time taken. जितनी दूरी तय की गई, जितना डिस्टेंस कवर किया गया और जितना समय लिया गया, इन दोनों को डिवाइड करके हम स्पीड निकाल सकते हैं। आपको ये स्पीड का फॉर्मूला याद भी रखना चाहिए। अगर आपको ये अभी भी डाउट है कि ये फॉर्मूला कैसे बना, तो आप स्पीड के यूनिट को देखिए। स्पीड हम जहाँ कहीं भी बताते हैं तो हम ऐसे बताते हैं कि 50 किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे कार की स्पीड बताई गई है, car has a speed of 50 kilometre per hour, मतलब एक घंटे में 50 किलोमीटर। तो किलोमीटर पर आवर स्पीड की यूनिट हुई। यूनिट मतलब उसके नापने की जो इकाई है, जैसे कि वेट का किलो है, टाइम का सेकंड है, तो कितना किलोमीटर ट्रेवल हुआ कितने घंटे में, यही स्पीड है। तो यहाँ से आप इस फॉर्मूले को रिलेट कर पाएंगे कि कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया गया और कितना टाइम लिया गया, इन दोनों को हम डिवाइड कर दें तो हमें स्पीड मिल जाएगा। और जनरली समझने के लिए हम टाइम को फिक्स कर देते हैं कि मान लो कि एक घंटा दिया तुम्हें और एक घंटे में जितना डिस्टेंस तुम कवर कर पाओगे वो तुम्हारी स्पीड होगी। तो किसी चीज़ की स्पीड हम इस तरह कैलकुलेट कर लेते हैं। तो I hope कि स्पीड आपको क्लियर है, इसकी डेफिनेशन और इसका फॉर्मूला दोनों। आइए अब आगे देखें। In everyday life we seldom find objects moving with a constant speed over long distance और for long durations of time. आमतौर पे हम अपने जीवन में ऐसी कम ही चीज़ें देखते हैं जो काफ़ी ज़्यादा समय तक एक ही रफ्तार से चल रही हो। जैसे कि अगर कार का एग्जाम्पल लें तो कार एक घंटे तक एक ही स्पीड में नहीं चलती, या बस या ट्रेन एक ही स्पीड से ज़्यादा देर तक नहीं चलती। ट्रेन भी अलग अलग स्टेशंस पे रुकने को उनका स्पीड स्लो होता है, फिर जाके वो स्टेशंस पे रुकती हैं। तो ये स्पीड का ऊपर नीचे होना लगा रहता है। If the speed of an object moving along a straight line keeps changing, its motion is said to be non uniform. Non uniform मतलब कि जो लगातार न हो, जिसमें उतार चढ़ाव आता हो, उस चीज़ को हम नॉन यूनिफॉर्म कहते हैं। तो यहाँ मोशन के बारे में कहा जा रहा है कि जो मूविंग ऑब्जेक्ट है उसका मोशन कैसा होगा, नॉन यूनिफॉर्म होगा अगर वो अपने स्पीड को बीच-बीच में चेंज करता है। तो किसी मूविंग ऑब्जेक्ट का स्पीड स्ट्रेट लाइन में अगर बदलता रहे तो वैसे ऑब्जेक्ट के मोशन को हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। वहीं अगर दूसरी तरफ an object moving along a straight line with a constant speed is said to be in uniform motion. अगर कोई ऑब्जेक्ट है जो स्ट्रेट लाइन में एक ही स्पीड से लगातार चल रहा है तो वैसे ऑब्जेक्ट को हम कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन में है। यूनिफॉर्म मतलब लगातार मोशन में। अगर 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है तो लगातार चल रहा है एक घंटे तक। ऐसा हम प्लैनेट्स के केस में देखते हैं कि सन के चारों तरफ जो अर्थ रिवॉल्व कर रहा है वो एक कांस्टेंट स्पीड से कर रहा है, इसके स्पीड में कमी या इसका स्पीड कभी ज़्यादा नहीं होता। ये एक कांस्टेंट स्पीड से, एक फिक्स स्पीड से सन के चारों तरफ रिवॉल्व कर रही है, तो वैसे स्पीड को हम यूनिफॉर्म मोशन कह सकते हैं। In this case the average speed is the same as the actual speed. अगर स्पीड एक घंटे तक बदली ही नहीं तो हम एवरेज स्पीड जो भी निकालेंगे वो एक्चुअल स्पीड के बराबर ही होगी। अब नॉन यूनिफॉर्म मोशन में चूंकि स्पीड बदल रही थी, कभी 10 किलोमीटर पर आवर थी, कभी 20 किलोमीटर पर आवर थी, कभी 70 किलोमीटर पर आवर थी, तो इन सबको जोड़ के हमने नंबर ऑफ इटरेशन से डिवाइड किया, एवरेज ऐसे ही निकालते हैं, तो हमें जो भी स्पीड मिलेगी वो एवरेज स्पीड होगी। लेकिन चूंकि यूनिफॉर्म मोशन के केस में स्पीड चेंज ही नहीं हो रही है, गाड़ी लगातार 50 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रही है एक घंटे तक, तो जितनी भी इटरेशंस लेंगे वो हमारी 50 की ही होगी। अगर मान लेते हैं हमने 4 पॉइंट से स्पीड उठाई तो वो सारी 50 50 50 होंगी और उसे हम 4 से डिवाइड करेंगे तो हमें 50 ही मिलेगा। इसीलिए इस लाइन में कहा गया है कि यूनिफॉर्म मोशन के केस में जो भी एवरेज स्पीड होगी वो एक्चुअल स्पीड के बराबर होगी, क्योंकि स्पीड चेंज ही नहीं कर रही है। तो I believe आपको यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्लियर है। अब We can determine the speed of a given object once we can measure the time taken by it to cover a certain distance. किसी भी ऑब्जेक्ट के स्पीड को डिटरमाइन करने के लिए हमें दो बातें पता होनी चाहिए। पहला कि उस ऑब्जेक्ट ने कितने समय में कितनी दूरी तय की है। अगर हमें ये दो बातें पता हो, समय और दूरी, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया और कितना समय लगा उसे, ये दोनों चीज़ें अगर हमें पता हो तो हम उसका स्पीड निकाल सकते हैं। In class six you learn how to measure distances. Class six में डिस्टेंस को कैसे मापना है ये हमने सीखा है स्केल की मदद से, क्लासमेट की मदद से। I hope आपको याद होगा। But how do we measure time, let us find out. अब चूंकि हम डिस्टेंस मेजर करना जानते हैं कि स्केल से नाप लेंगे या फिर किलोमीटर हमारा पैमाना है, किलोमीटर से नाप लेंगे, माइलस्टोन्स लगे होते हैं उनसे नाप लेंगे, लेकिन टाइम को कैसे नापते हैं, टाइम को मेजर करने के क्या तरीके हैं, आइए इसके बारे में पता करें। सेक्शन है 13.3 measurement of time. If you did not have a clock, how would you decide what time of the day it is? अगर आपके पास एक घड़ी नहीं है तो आप ये कैसे पता करते हैं कि अभी क्या समय हुआ है? Have you ever wondered how our elders could tell the approximate time of the day by just looking at shadows? क्या आपने कभी ये आश्चर्य किया है कि जो हमारे बड़े हैं, जैसे हमारे दादाजी, केवल शैडो को देखकर, केवल आदमी की या किसी ऑब्जेक्ट की छाया को देखकर ये बता देते हैं कि अभी कितना बज रहा होगा। अगर हम अपने किसी बड़े से पूछें कि अनुमान से बताइए अभी कितना समय हो रहा होगा, तो वो किसी ऑब्जेक्ट के शैडो को देख के या आम तौर पर अनुमान से बता देते हैं कि अभी एक बज रहा होगा, दो बज रहा होगा, दस बज रहा होगा, है कि नहीं? तो टाइम का हम अनुमान भी लगा सकते हैं। How do we measure time interval of a month, a year? तो ये तो घंटे की बात हुई कि चलो शैडो को देखकर हम बता देते हैं या सन के लाइट को देखकर हम बता देते हैं कि कितना समय हो रहा होगा अप्रॉक्सीमेटली। लेकिन अगर एक बड़े टाइम की बात करें कि एक महीने का समय हम कैसे मेजर करते हैं या फिर एक साल का समय हम कैसे मेजर करते हैं, तो महीने में हमने दिन फिक्स कर रखे हैं, साल में भी हमने दिन फिक्स कर रखे हैं कि महीने में तीस दिन होंगे, साल में तीन सौ पैंसठ या तीन सौ छियासठ दिन होंगे। तो ऐसी व्यवस्था हमने कर रखी है। लेकिन जो हमारे एंसेस्टर्स थे वे कैसे इस चीज़ को मेजर करते थे, आइए उसे देखें। Our ancestors notice that many events in nature repeat themselves after definite intervals of time. हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो एंसेस्टर्स थे, उन्होंने ये नोटिस किया था कि हमारे आसपास, हमारे नेचर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक फिक्स टाइम के बाद, एक डेफिनेट इंटरवल ऑफ टाइम के बाद खुद को रिपीट करती हैं। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए they found that the sun rises every day in the morning. हमारे एंसेस्टर्स ने ये नोटिस किया कि सूरज हर दिन सुबह को उगता है। The time between one sunrise and the next was called a day. एक सूर्योदय से लेकर, मतलब सूरज के एक बार उगने से लेकर सूरज के अगले बार उगने तक के समय को एक दिन कहा उन्होंने, जो आज भी वैलिड है। एक सनराइज से नेक्स्ट सनराइज तक को हम आज भी एक दिन कहते हैं। Similarly a month was measured from one new moon to the next. उसी तरह महीने के मेजरमेंट के लिए हमारे एंसेस्टर्स एक न्यू मून से अगले न्यू मून तक के टाइम को डिटरमाइन करते थे कि ये एक महीने का टाइम है। आज चांद जो पहली बार उगा है, सबसे पतला वाला चांद, और ये फिर धीरे धीरे पूरा होगा, पूर्णिमा आएगी, फिर अमावस्या आएगी और फिर जो चांद निकलेगा, तो ये जो पूरा ड्यूरेशन है एक न्यू मून से अगले न्यू मून का, इसे ही वो मंथ कहते थे, एक महीना कहते थे। Year was fixed as the time taken by the earth to complete one revolution of the sun. एक साल उस समय को कहते थे कि अर्थ जब सन का एक चक्कर लगा ले, एक रेवोल्यूशन पूरा कर ले, तो इस पूरे टाइम पीरियड को वन ईयर कहा जाता था। अर्थ ने सन का चक्कर लगाया, रेवोल्यूशन पूरा किया, इस टाइम पीरियड को वन ईयर कहते हैं। तो ये टाइम हमारे एंसेस्टर्स के द्वारा फिक्स किया गया था। उनके पास घड़ी नहीं थी, उनके पास कैलेंडर नहीं थे, तो नेचर में हो रहे इवेंट्स को नोटिस करके उन्होंने ये टाइम पीरियड बनाई थी और ये बहुत हद तक आज भी वैलिड है। Often we need to measure intervals of time which are much shorter than a day. लेकिन यहाँ पे दिन, महीने और साल की बात है, लेकिन आमतौर पर हमें ऐसे टाइम इंटरवल्स मेज़र करने होते हैं जो एक दिन से छोटे होते हैं। जैसे कि हमें एक घंटा मेज़र करना है, हमें दस मिनट मेज़र करना है, तो ऐसे कामों को करने के लिए क्या करें? तो ऐसे काम हम क्लॉक की मदद से करते हैं, घड़ियों की मदद से करते हैं। क्लॉक्स और watches are perhaps the most common time measuring devices. हमारे आसपास ये जो घड़ियां हैं ये आमतौर पे टाइम को मेजर करने वाली डिवाइस हैं। Have you ever wondered how clocks and watches measure time? लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो घड़ी है वो टाइम को कैसे मेजर करती है, घड़ी फंक्शन कैसे करती है? The working of clocks is rather complex. घड़ी का जो वर्किंग है, घड़ी कैसे काम करती है, वो ज़रा मुश्किल है, ज़रा जटिल है, ज़रा कॉम्प्लेक्स है। But all of them make use of some periodic motion. लेकिन जितनी भी घड़ी है वो सभी एक पीरियोडिक मोशन का इस्तेमाल करती है, एक खास इंटरवल के बाद अपने को रिपीट करती है। जैसे घड़ी की सेकंड वाली सुई को आप देखें तो वो हर एक सेकंड पे, हर एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के बाद वो टिक करके आगे बढ़ती है। तो घड़ी का जो ये मोशन है एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के बाद रिपीट होता रहता है। तो इसीलिए कह रहे हैं कि जितनी भी घड़ियां हैं वो किसी न किसी तरह का एक पीरियोडिक मोशन परफॉर्म करती है, पीरियोडिक मोशन को यूज करती है। आगे हम पेंडुलम के बारे में भी देखेंगे, ये पीरियोडिक मोशन का सबसे पॉपुलर एग्जाम्पल है। One of the most well known periodic motion is that of a simple pendulum. तो ये है सिंपल पेंडुलम, जो ये घंटा घड़ी के अंदर लगा रहता है, जो हर घंटे बजता है, वही है पेंडुलम। तो ये पीरियोडिक मोशन का सबसे मशहूर एग्जाम्पल है। पीरियोडिक मोशन में हम पेंडुलम का एग्जाम्पल अक्सर देते हैं क्योंकि ये एक खास इंटरवल ऑफ टाइम के बाद, मान लेते हैं ये हर घंटे अगर बजता है तो एक घंटे में ये अपने आप को रिपीट करता है, इसका जो भी मोशन है वो एक घंटे के बाद रिपीट होता है। या फिर अगर ये पेंडुलम हर सेकंड इधर उधर डोल रहा है तो ये हर सेकंड अपने मोशन को रिपीट कर रहा है, एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के बाद खुद को रिपीट कर रहा है, इसलिए ये पीरियोडिक मोशन है। अब टाइम को कैसे मेज़र करते हैं, तो यहाँ ये हमारा वॉल क्लॉक है, घंटा घड़ी, ये नॉर्मल टेबल क्लॉक है और ये एक डिजिटल क्लॉक है। तो ये तीन तरह के आम क्लॉक्स दिखाए गए हैं, सामान्यतः जो घड़ियाँ हम देखते हैं वो दिखाई गई हैं। नीचे है यहाँ पे एक सिंपल पेंडुलम की इमेज। घड़ी से अगर हम इस पेंडुलम को बाहर निकालें या इस तरह की एक चीज़ बनाने की कोशिश करें तो वो कुछ इस तरह दिखेगी। लैब में आपको इस तरह के पेंडुलम मिल जाएंगे। ये एक रुका हुआ पेंडुलम है, यहाँ बेस से एक स्ट्रिंग, एक धागा लटका हुआ है और इसके नीचे ये बॉब, ये एक बल्ब है लोहे का मान लीजिए, लटका हुआ है। तो ये एक रुका हुआ पेंडुलम है और ये एक मूव कर रहा पेंडुलम है। इसी पेंडुलम के इस बॉल को आप खींचकर छोड़ देंगे तो ये मूव करने लगेगा। ये उसी की इमेज है। यहाँ फिगर के बारे में लिखा भी है कि ये एक सिंपल पेंडुलम है ए वाला, और ये दूसरा है कि different positions of the bob of an oscillating simple pendulum. Oscillating का मतलब है जो मूव कर रहा हो, घूम रहा हो, आगे पीछे को हो रहा हो, वो ऑसिलेटिंग मोशन है। तो जब ये पेंडुलम घूम रहा होता है तो इस बॉब का पोजीशन कैसा कैसा होता है, इसको इस इमेज से दिखाया गया है। इसके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे, आइए देखें। A simple pendulum consists of a small metallic ball और a piece of stone suspended from a rigid stand by a thread. अच्छा, तो एक सिंपल पेंडुलम जो है उसमें एक मेटालिक बॉल होता है। ये जो बॉल हम देख रहे हैं ये मेटालिक बॉल, और ये मेटालिक बॉल यहाँ इस रिजिड बेस से एक धागे के सहारे जुड़ा हुआ है। यही है। एक बार और देखें, a simple pendulum consists of a small metallic ball, एक छोटा मेटल का बॉल और अ पीस ऑफ स्टोन, मतलब ये एक पत्थर का टुकड़ा भी हो सकता है, मेटल का बॉल भी हो सकता है, इनफैक्ट कोई भी भारी चीज हो सकती है जो यहाँ धागे से लटका दी जाए, वो पेंडुलम की तरह काम करेगी। ठीक है, suspended from a rigid stand. Suspended का मतलब है लटका हुआ होना और रिजिड स्टैंड का मतलब ऊपर कोई चीज फिक्स हो। मान लेते हैं कि एक तख्ती से लटका दिया जाए, स्लैब के नीचे लटका दिया जाए, या फिर एक डंडे पे बांध दिया जाए। तो कोई रिजिड स्टैंड हो, यहाँ से धागे से कोई भारी चीज हम लटका दें तो वो पेंडुलम की तरह काम करेगी। तो ये तो सिंपल पेंडुलम के बारे में था। The metallic ball is called the bob of the pendulum. तो ये जो मेटल का बॉल आमतौर पे पेंडुलम में लटका हुआ होता है इसे हम बॉब कहते हैं। इस मेटल के बॉल को बॉब कहा जाता है। Figure 13.4a shows the pendulum at rest in its mean position. देखो, मीन का मतलब है एवरेज, मतलब कि जब वो रुका हुआ पोजीशन है, जब इस पेंडुलम को स्थिर छोड़ दिया गया है, जब वो अपने मन से लटक रहा होता है तो उसे पेंडुलम का मीन पोजीशन कहते हैं। तो जब पेंडुलम पूरी तरह स्थिर है, अपने एवरेज वाली पोजीशन में है, घूम फिर नहीं रहा है, तो ये पेंडुलम का मीन पोजीशन हुआ। When the bob of the pendulum is released after taking it slightly to one side, it begins to move to and fro. अगर हम पेंडुलम के इस बॉब को खींचकर एक साइड पे ले आए, मान लेते हैं मैंने इस बॉब को खींचकर यहाँ लाया और इसे छोड़ दें, तो ये मूव करना शुरू होगा, यहाँ को जाएगा, फिर वापस यहाँ को आएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर वापस ऐसा आएगा। तो इसका ये जो मोशन है जिसे इस फिगर 13.4 बी में दिखाया गया है, तो ऐसा ये मूव करना शुरू होगा अगर मैं इसे ऐसा खींच के यहाँ से छोड़ दूँ तो, ठीक है। तो इस टू एंड फ्रो वर्ड को याद रखिएगा। टू एंड फ्रो का मतलब है आगे पीछे, मतलब मैं इसको यहाँ पे आगे लाकर छोड़ दूं तो ये आगे आएगा, फिर पीछे जाएगा, फिर आगे आएगा, फिर पीछे जाएगा। तो इसी को टू एंड फ्रो मोशन कहते हैं। आप इस वर्ड को अपने आंसर में यूज कीजिएगा। अगर आप पेंडुलम के बारे में लिख रहे हो तो पेंडुलम के मोशन को टू एंड फ्रो मोशन कहा गया है, ठीक है। The to and fro motion of a simple pendulum is an example of a periodic और एन ओसिलेटरी मोशन। तो ये जो आगे पीछे वाला मोशन है, मतलब पेंडुलम का बॉब जो एक बार आगे आता है फिर पीछे जाता है, मतलब ये जो टू एंड फ्रो वाला मोशन है पेंडुलम का, उसी को हम पेंडुलम का पीरियोडिक मोशन या फिर उसके लिए एक और शब्द आता है ओसिलेटरी मोशन। ओसिलेट करने का मतलब है घूमना। इसे यहाँ पीरियोडिक मोशन की जगह ही यूज किया गया है और लगाकर यूज किया गया है। पेंडुलम के मोशन को हम पीरियोडिक मोशन या फिर ओसिलेटरी मोशन कहते हैं, घूमने वाला मोशन कहते हैं। तो यहाँ से कुछ टेक अवे बातें हैं, कुछ एक बातें याद रखिएगा। ये बॉब याद रखिएगा कि पेंडुलम के इस नीचे लटके वाले पोर्शन को, इस बल्ब को बॉब कहते हैं। पेंडुलम का मोशन टू एंड फ्रो होता है, ये आगे पीछे वाला मोशन होता है। जब पेंडुलम शांति से लटक रहा हो तो इसे इस पेंडुलम का मीन पोजीशन कहते हैं। मीन का जनरल मतलब एवरेज होता है, मतलब जब ये घूम रहा होगा, जो भी इसका मोशन होगा, इसके जो बीच का टाइम है, इसके जो बीच का पोजीशन है, ये इसका एवरेज होगा, तो इसीलिए इसे मीन कहा गया है। तो जब ये शांति से बैठा हो तो ये इस पेंडुलम का मीन पोजीशन है। और पेंडुलम का जो मोशन होता है वो पीरियोडिक मोशन का एग्जाम्पल है। इस पीरियोडिक मोशन को हम ओसिलेटरी मोशन भी कहते हैं। The pendulum is said to have completed one oscillation when its bob starting from its mean position O Moves to A to B and back to O. ये देखिए ये कहाँ है, ये ए है, ये ओ है, ये बी है। ओ मतलब ओरिजिनल पोजीशन जहाँ पेंडुलम पहले था, ठीक है। इस ओ से हमने पेंडुलम को उठाया, यहाँ ए तक लाया। अब हमने पेंडुलम को यहाँ से छोड़ा तो ये ओ से पहले ए तक आएगा। अब की बार ये ए से वापस ओ तक जाएगा जब हम इसे छोड़ देंगे। ओ से फिर ये बी तक जाएगा, फिर बी से ओ को आएगा, फिर ओ से ए को आएगा और फिर ए से वापस ओ को चला जाएगा और ये चीज रिपीट होती रहेगी। तो यहाँ पे ए बी ओ जो लिखा गया है उसे घबराइए नहीं, इसे इमेज में देखिएगा तो काफी क्लियर होगा। तो यहाँ एक ओसिलेशन के बारे में बताया गया है कि एक ओसिलेशन हम किस चीज को कहेंगे। तो पेंडुलम ओ से शुरू कर रहा है, ओ से ए तक आ रहा है, ए से वापस ओ तक और फिर ओ से बी तक, बी से वापस ओ तक। तो एक ओसिलेशन हम उसे कहेंगे कि ओ से हमने शुरू किया तो यहाँ से चल के इसने ए को टच किया, फिर वापस इसने बी को टच किया और वापस जब ये ओ पर आ जाए, इन दोनों पॉइंट्स को टच करने के बाद वापस जब ये ओ पर आ जाए तो उस पूरे साइकिल को हम एक ओसिलेशन कहते हैं, एक रोटेशन कहते हैं हमारे पेंडुलम का। ओ से शुरू करे, ए को भी टच करे, बी को भी टच करे और वापस ओ तक आ जाए, केवल इतना हो जाए तो हम कह देंगे कि पेंडुलम का एक ओसिलेशन कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसी बात को यहाँ एक बार और देखिए कि the pendulum is said to have completed one oscillation. Oscillation का मतलब रोटेशन समझ लीजिए, रोटेशन रोटेट करने के सेंस में है, लेकिन यहाँ भी आप समझ सकते हैं इसे रोटेशन, क्योंकि ये एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है, ओ से शुरू हो रहा है और ए भी जा रहा है, बी भी जा रहा है, वापस ओ पे आ रहा है, तो इसे ही हम ओसिलेशन कहते हैं। नया टर्म दिया गया है, नया नाम दिया गया है। तो पेंडुलम अपना एक साइकिल तब कंप्लीट किया हुआ माना जाता है जब ये अपने मीन पोजीशन ओ से शुरू करे, फिर मूव करे ए तक, मतलब ओ से मूव किया ए तक, और फिर ए से जाए बी तक, ए से गया बी तक, और फिर बी से आ जाए वापस ओ तक। ओ से शुरू किया, वापस ओ पर आ गया, दोनों पॉइंट को टच करते हुए। तो ऐसे को हम कहेंगे कि पेंडुलम ने एक ओसिलेशन पूरा किया, एक साइकिल पूरा किया, एक रोटेशन पूरा किया, ऐसे समझिए, ठीक है। आई होप आपको ये ओसिलेशन क्लियर है। The pendulum also completes one oscillation when its bob moves from one extreme position A to the other extreme position B and comes back to A. तो यहाँ तो O को एक रेफरेंस पॉइंट मान के बताया जा रहा था एक ओसिलेशन को, कि अगर हम मानते हैं कि ये O से शुरू कर रहा है, अगर हम A को स्टार्टिंग पॉइंट माने तो एक ओसिलेशन को हम ऐसे बताएंगे कि A से पेंडुलम ने शुरू किया, B को टच किया, वापस से A पर आ गया, तो ये हमारा एक ओसिलेशन हुआ। मतलब दोनों पॉइंट को टच किया और जहां से शुरू किया था वहां पे आ गया, तो एक ओसिलेशन पूरा हुआ। अच्छा, अभी आपको अगर डाउट होगा कि ये ओ से शुरू कर रहा है, कभी कभी ए से शुरू कर रहा है, तो ये एक्चुअली शुरू कहाँ से कर रहा है? तो ये एक्चुअली शुरू ओ से ही कर रहा है, लेकिन ये बात तब की हो रही है जब पेंडुलम मूव कर रहा हो। रेस्ट में तो आप जानते हैं कि ये ओ पे ही बैठा रहेगा, ओ पे ऐसा लटका रहेगा, लेकिन जब ये मूव कर रहा हो तो आप किसी भी पॉइंट पे इसका ऑसिलेशन निकालना चाहेंगे। मान लेते हैं कि ये पाँच मिनट तक ऐसा ऐसा मूव करेगा, आप लेट्स से तीसरे मिनट पे इसका ऑसिलेशन निकालना चाहें तो आप किसी को भी स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ सकते हैं। ये बीच में भी आ रहा होगा, ये यहाँ पे भी आ रहा होगा, ये यहाँ पे भी आ रहा होगा। तो ऐसे केस में हम मान के चल रहे हैं कि हम ओ को अगर स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ेंगे तब एक ऑसिलेशन किसको कहा जाएगा, अगर हम ए को स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ेंगे तब ऑसिलेशन किसको कहा जाएगा। उसी तरह हम बी को भी स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ सकते हैं कि बी को जब स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ेंगे तो ये ए तक आए और वापस से बी तक आ जाए तो हम इसे एक ऑसिलेशन कहेंगे। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर है। The time taken by the pendulum to complete one oscillation is called its time period. Time period की ये डेफिनेशन है, इसे ध्यान रखिएगा कि एक पेंडुलम को एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है पेंडुलम का वही टाइम पीरियड है। तो इसीलिए मैंने कहा कि जब ये मूव कर रहा हो तो उसके किसी पॉइंट पे अगर आपको टाइम पीरियड निकालना पड़े कि अभी क्या टाइम पीरियड चल रहा है पेंडुलम का हमारे, तो उस पॉइंट पे आपको ऑसिलेशन निकालना पड़ेगा, क्योंकि एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में जितना टाइम लगा उसी को टाइम पीरियड कहते हैं। तो इसीलिए मैंने इन रेफरेंसेस की चर्चा की कि संभव है आप ए को स्टार्टिंग मान लें, बी को स्टार्टिंग मान लें या फिर ओ को स्टार्टिंग मान लें, और वहां से आप अपना एक साइकिल देख लें और उसका टाइम अगर हम नोट कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितना टाइम पीरियड है, कितना टाइम लगा एक ऑसिलेशन, एक साइकिल, एक रोटेशन को कंप्लीट करने में इस हमारे पेंडुलम को। टाइम पीरियड की डेफिनेशन ध्यान रखिएगा, एक ऑसिलेशन में लगा टाइम टाइम पीरियड होता है, एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने का टाइम टाइम पीरियड होता है। और ऑसिलेशन कैसे निकालते हैं, दोनों सिरे को छू के आ जाए हमारा पेंडुलम वहीं पे जहां से शुरू किया था, वो हमारा एक ऑसिलेशन हुआ। तो I hope आपको ये ऑसिलेशन क्या है ये आप समझ गए होंगे और टाइम पीरियड भी आप समझ गए होंगे। ये चीज़ें याद रखिएगा, ये आपको क्लास ट्वेल्व तक काम आएंगी। आइए देखें ये activity thirteen point two. Set up a simple pendulum as shown in figure thirteen point four A. तो जिस तरह 13.4a में दिखाया गया है कि एक रिजिड पॉइंट से इस तरह धागे को बांध के बॉब को लटका दिया गया है, इस तरह का एक पेंडुलम सेटअप करने का, बनाने का कोशिश कीजिए, ट्राई कीजिए। विथ अ थ्रेड और a string of length nearly one metre. तो हम जो पेंडुलम बना रहे हैं उसमें जो ये स्ट्रिंग की लंबाई है, हमारे धागे की लंबाई है जिससे ये बॉब लटकेगा, उसे हम वन मीटर रखेंगे। वन मीटर हमारे धागे की लंबाई होगा। Switch off any fans nearby. अगर कमरे में कोई पंखा चल रहा हो तो उसे बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर पंखा चलेगा तो ये जो धागा है हमारा संभव है मूव करे। पंखे की हवा अगर तेज होगी और बॉब जो है उसका वेट अगर कम होगा तो संभव है ये पेंडुलम अपने आप ही मूव करना शुरू कर दे। इसलिए कहा गया है कि पंखे को आप बंद कर दें, स्विच ऑफ कर दें।
Let the bob of the pendulum come to rest by its mean position. आप जब इसे सेट कर रहे होंगे तो जब छोड़ेंगे तो ये हिलडुल रहा होगा, तो थोड़ी देर इंतजार कीजिए, इसे अपने मीन पोजीशन में आने दीजिए, बॉब को रुकने दीजिए, पेंडुलम को शांत होने दीजिए। Mark the mean position of the bob on the floor below it और on the wall behind it. आपने जो पेंडुलम ये लटका रखा है, जब ये शांत हो जाए तो इसका जो भी पोजीशन है, ये कहाँ पे रुका हुआ है अपने शांत पोजीशन में, इसे नोट करने का ट्राई कीजिए। इसे आप ज़मीन पे भी नोट कर सकते हैं, ग्राउंड पे, या फिर इसके पीछे जो दीवार है आप वहाँ पे भी नोट कर सकते हैं कि ये मीन पोजीशन है हमारे पेंडुलम का, ये एवरेज पोजीशन है हमारे पेंडुलम का। यहाँ पे हमारा पेंडुलम रुका हुआ था, वो पॉइंट आप मार्क कीजिए। To measure the time period of the pendulum we will need a stop watch. अगर पेंडुलम का टाइम पीरियड निकालना है और एक्यूरेटली निकालना है तो हमें एक स्टॉप वॉच की ज़रूरत होगी, क्योंकि स्टॉप वॉच काफ़ी छोटे प्रिसीजन से मेज़र करता है, मिली सेकेंड्स में मेज़र करता है और टाइम पीरियड काफ़ी छोटा समय होगा, मिली सेकेंड्स में होगा। तो अगर हम स्टॉप वॉच को यूज़ करेंगे टाइम पीरियड निकालते वक्त तो हमें काफ़ी एक्यूरेट रीडिंग मिलेगी। However if a stop watch is not available, a table clock और a wrist watch can be used. अगर आपके पास स्टॉप वॉच नहीं है तो एक रिस्ट वॉच, कलाई वाली घड़ी, या फिर एक वॉल क्लॉक भी हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर एक टेबल क्लॉक भी यूज़ कर सकते हैं। To set the pendulum in motion, gently hold the bob and move it slightly to one side. Pendulum को मोशन में लाने के लिए, पेंडुलम को मूव कराने के लिए इस पेंडुलम को बड़ी सावधानी से पकड़िए और इसे एक सिरे पर लाकर, एक तरफ लाकर छोड़ दीजिए तो पेंडुलम मूव करने लगेगा, पेंडुलम में मोशन शुरू हो जाएगा। Make sure that the string attached to the bob is taut while you displace it. तो ये ध्यान रखें कि जब आप पेंडुलम को पकड़ के ऐसे छोड़ने जा रहे हों तो ये जो पेंडुलम का धागा है ये तना हुआ रहे, ये टाइट रहे, ये ध्यान रखिए। टॉट का मतलब है जो तना हुआ रहे, टाइट रहे, स्ट्रेच्ड रहे, और डिस्प्लेस it का मतलब जब हम उसे ले जा रहे हों एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर, जब हम इसे छोड़ने वाले हों उस टाइम पे हम ये ध्यान रखेंगे कि बॉब का जो भी स्ट्रिंग है, पेंडुलम का जो स्ट्रिंग है जिससे बॉब लगा हुआ है, वो टाइट रहे। Now release the bob from its displaced position. Displaced position का मतलब जब हम इस बॉब को यहाँ तक खींच कर ले आए तो ये इसका डिस्प्लेस्ड पोजीशन हुआ और इसी हम डिस्प्लेस्ड पोजीशन से इस बॉब को छोड़ देंगे तो ये बॉब आगे मूव करना शुरू करेगा। Remember that the bob is not to be pushed when it is released.
ध्यान रखें कि जब आप बॉब को खींचकर यहाँ पर लाए हों तो इसे ढकेलना नहीं है, इसे आगे की तरफ धक्का नहीं देना है, बस छोड़ देना है। छोड़ देने मात्र से ये बॉब मूव करना शुरू करेगा। Note the time on the clock when the bob is at its mean position. Instead of the mean position you may note the time when the bob is at one of its extreme position. पहले तो इन्होंने कहा कि आप बॉब के इस मीन वाले पोजीशन का टाइम नोट कर लीजिए, लेकिन इसमें दिक्कत क्या होगी कि जब ये बॉब रेस्ट पे था, इसे हम यहाँ तक ले आने वाले हैं, बॉब यहाँ पे जब आएगा उसके बाद हम इसे रिलीज़ करेंगे, तो बॉब को यहाँ से यहाँ तक आने में भी कुछ टाइम लगेगा। तो इस मीन पोजीशन वाले टाइम को नोट करने के बजाय अगर इस डिस्प्लेस्ड पोजीशन का टाइम नोट कर लिया जाए, इनफैक्ट डिस्प्लेस्ड पोजीशन से जब आप इसे छोड़ने वाले हों वो वाला पॉइंट ऑफ टाइम नोट कर लिया जाए तो ज़्यादा एक्यूरेट होगा। Measure the time the pendulum takes to complete 20 oscillations. तो ये 20 ओसिलेशन कंप्लीट करने में पेंडुलम कितना टाइम लेता है, इसे काउंट कीजिए, नोट कीजिए कि 20 बार ये हम ए से शुरू कर रहे हैं अगर, तो ए से बी तक जाके और वापस ए तक आएगा, इसे हम एक ओसिलेशन कहेंगे। तो इस तरह के 20 ओसिलेशन को पूरा करने में ये हमारा पेंडुलम एक मीटर वाले स्ट्रिंग का कितना समय ले रहा है, इसे हम नोट करेंगे। स्टार्टिंग पॉइंट नोट कर लेंगे और 20 बार काउंट करेंगे, 20 जब पूरा हो जाएगा उस समय का टाइम नोट कर लेंगे और दोनों टाइम का अगर हम डिफरेंस निकालेंगे तो हमें पता चलेगा कि कितना टाइम लिया पेंडुलम ने 20 ओसिलेशन को कंप्लीट करने का। Record your observations in table 13.2। तो नीचे है यहाँ टेबल 13.2, इसमें दो कॉलम्स हैं, पहला है टाइम टेकन फॉर 20 ओसिलेशंस और दूसरा है टाइम पीरियड, मतलब पेंडुलम को 20 ओसिलेशंस कंप्लीट करने में कितना समय लगा और एक ओसिलेशन का क्या टाइम पीरियड था, एक ओसिलेशन को पूरा होने में कितना समय लगा। तो ये दो चीज़ें हमें यहाँ पे नोट करनी है टेबल 13.2 में। The first observation shown is just a sample. यहाँ आप देखेंगे पहला ऑब्जर्वेशन सोन है कि 20 ओसिलेशंस कंप्लीट करने में 42 सेकंड्स लगे। यहाँ जो ब्रैकेट में एस लिखा है इसका मतलब है सेकंड्स, टाइम सेकंड्स में बता रहे हैं। पेंडुलम को 20 बार ओसिलेट करने में 42 सेकंड्स लगे और एक ओसिलेशन कंप्लीट करने का जो टाइम है उसी को टाइम पीरियड कहते हैं और वो टाइम पीरियड है 2.1 सेकंड्स। तो हम अलग-अलग बार जब अपने पेंडुलम को रिलीज करेंगे तो हमें थोड़े बहुत वेरिएशन के साथ ये चीज़ मिलेगी जिसे हमें यहाँ पे इस टेबल में नोट करना है। Your observations could be different from this. हमारा ऑब्जर्वेशन इस सैंपल ऑब्जर्वेशन से अलग हो सकता है। Repeat this activity a few times and record your observation. हम इस पेंडुलम को एक जगह ले जाकर छोड़ने वाली एक्टिविटी को, पेंडुलम को ओसिलेट कराने वाली एक्टिविटी को कुछ बार करेंगे, दो चार बार, पाँच दस बार, और अपने सारे ऑब्जर्वेशन को इस टेबल 13.2 में नोट करेंगे और देखेंगे कि क्या डिफरेंस आ रहा है, कितना मार्जिन ऑफ एरर है, जो हमारा टाइम पीरियड है वो कितना वेरी कर रहा है, या फिर जो 20 ऑसिलेशन पूरा करने के लिए जो लगा टाइम है वो किस तरह वेरी कर रहा है। तो चूँकि हमारा जो स्ट्रिंग का लेंथ है, स्ट्रिंग की लंबाई है, वो एक मीटर फिक्स्ड है, तो जो टाइम लगने वाला है वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही रहेगा। By dividing the time taken for 20 oscillations by 20, get the time taken for one oscillation और the time period of the pendulum. तो अगर हम एवरेज टाइम पीरियड निकालना चाहें, ये एवरेज टाइम पीरियड एक्यूरेट के बहुत करीब होगा क्योंकि ये 20 ऑसिलेशंस का टाइम पीरियड है। अब यहाँ पे सिंपल यूनिटरी मेथड काम करेगा कि यहाँ पे हमने 20 बार ऑसिलेट कराया है तो इसका टाइम है 42 सेकेंड्स और हमें एक ऑसिलेशन का टाइम चाहिए, तो इसमें यहाँ पे 20 से डिवाइड कर देंगे तो हमें 2.1 मिल जाएगा। तो एवरेज टाइम पीरियड या फिर इन जनरल टाइम पीरियड जो ज़्यादा एक्यूरेट होगा वो इस तरह से हम निकाल सकते हैं। अगर आप किसी पर्टिकुलर ऑसिलेशन को पकड़ेंगे तो संभव है कि टाइम पीरियड थोड़ा वेरी कर जाए, 2 सेकंड की बजाय 3 सेकंड आ जाए या कम आ जाए, क्योंकि ऑसिलेशन की स्पीड धीरे धीरे रिड्यूस होती जाएगी, कम होती जाएगी। Is the time period of your pendulum nearly the same in all cases. तो जितने भी केसेस हम करेंगे, जितनी बार भी ये ऑब्जर्वेशन हम करेंगे, उन सब में ये एवरेज टाइम पीरियड निकाल कर ट्राई करेंगे और हम ये पाएँगे कि average time period almost same होगा हमारे सारे ऑब्जर्वेशंस में। 20 ऑसिलेशंस का निकालेंगे तो ये टाइम पीरियड लगभग बराबर आएगा क्योंकि एवरेज में वेरिएशन की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। Note that the slight change in the initial displacement does not affect the time period of your pendulum. तो इसका मतलब ये है कि अगर हम मीन वाली पोजीशन से निकाल रहे हैं, हमने इस वाली पोजीशन पे अपना टाइम नोट किया है, तो यहाँ से यहाँ पे पेंडुलम को ले जाने का जो प्रोसेस है उसी को इनिशियल डिस्प्लेसमेंट कहा जा रहा है कि शुरू में जो डिस्प्लेस किया गया ये पेंडुलम यहाँ से यहाँ तक, तो ये जो टाइम है ये ज़्यादा वेरिएशन क्रिएट नहीं करेगा, लेकिन बेहतर है कि आप वो टाइम नोट करें जब आप इस पेंडुलम को रिलीज करते हैं, तो आपको ज़्यादा एक्यूरेट टाइम पता चलेगा। नाउअडेज मोस्ट क्लॉक्स और watches have an electric circuit with one और मोर सेल्स। आजकल की जो घड़ियाँ आ रही हैं उसमें इलेक्ट्रिक सर्किट्स होती हैं और उसमें एक या एक से अधिक बैटरीज लगती हैं, सेल्स लगती हैं। These clocks are called quartz clocks और आजकल की नई घड़ियों को हम क्वार्ज घड़ी कहते हैं, क्वार्ज क्लॉक कहते हैं। The time measured by quartz clocks is much more accurate than that by clocks available earlier. तो ये नई घड़ियों के द्वारा मेज़र किया गया जो टाइम है वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है पेंडुलम वाली घड़ी या पहले जो भी मेथड था क्लॉक बनाने का या टाइम को मेज़र करने का, उन सभी से एक्यूरेट है हमारी ये आज की नई क्वार्ज घड़ी। तो I hope आपको ये सेक्शन क्लियर है। इसमें हमने एवरेज टाइम पीरियड निकालना सीखा, टाइम पीरियड की डेफिनेशन देखी, ऑसिलेशन क्या होता है ये देखा। आइए अब देखें अगला section, units of time and speed. The basic unit of time is a second. एक सेकेंड को टाइम का बेसिक यूनिट कहते हैं।
ये सेकंड टाइम का एसआई यूनिट भी है, इसके बारे में हम और आगे जानेंगे। Its symbol is small s. एक सेकंड को एक छोटे एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। Larger units of time are minutes, जिसे हम शॉर्ट में एम आई एन लिखते हैं, एंड आवर्स, जिसे हम स्मॉल एच लिखते हैं। ये एम आई एन और एच मिनट्स और आवर्स के सिंबल्स हैं respectively. You already know how these units are related to one another. हम पहले से जानते हैं कि ये मिनट, घंटे और सेकंड्स एक दूसरे से किस तरह रिलेटेड हैं। जैसे कि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो ये तीनों इस तरह से रिलेटेड हैं। और टाइम की बेसिक यूनिट हमने जानी, वो सेकंड है। What would be the basic unit of speed? तो जिस तरह टाइम का बेसिक यूनिट सेकंड है, उसी तरह स्पीड का जो बेसिक यूनिट है वो क्या होगा? Since the speed is distance by time, distance by time कहने का मतलब कितना डिस्टेंस कवर किया गया और कितना समय लिया गया, इन दोनों को हम डिवाइड कर देते हैं तो हमें स्पीड मिलती है। स्पीड का ये फॉर्मूला है, इसे हमने पहले भी देखा। तो अब चूँकि स्पीड जो है वो डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करने के बाद मिलता है हमें, इसीलिए जो स्पीड है उसकी बेसिक यूनिट डिस्टेंस की बेसिक यूनिट अपॉन टाइम की बेसिक यूनिट हो जाता है। तो वही लिखा है कि the basic unit of speed is metre per second. हमने जाना कि टाइम की बेसिक यूनिट है सेकंड, उसी तरह डिस्टेंस का बेसिक यूनिट होता है मीटर। तो अगर हम मीटर अपॉन सेकंड लिख दें तो ये हमारे स्पीड की बेसिक यूनिट बन जाएगा। Of course it could also be expressed in other units such as metre per minute और किलोमीटर पर आवर। तो इसे डिस्टेंस के दूसरे यूनिट्स और टाइम के दूसरे यूनिट्स के रेस्पेक्ट में भी बताया जा सकता है। जैसे कि डिस्टेंस को मीटर में न बता के हम डिस्टेंस को किलोमीटर में भी बता सकते हैं और टाइम को सेकंड में न बता के हम इसे मिनट या घंटे में भी बता सकते हैं। लेकिन जनरली आपको स्पीड मीटर पर सेकंड में मिलेगा या फिर किलोमीटर पर आवर में मिलेगा। जो छोटी स्पीड्स होंगी वो आपको मीटर पर सेकंड में मिलेंगी और बड़ी स्पीड किलोमीटर पर आवर में मिलेंगी। हम जब प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हमें मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने की और किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने की जरूरत अक्सर पड़ती है। इसके लिए फॉर्मूला है, इसे जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तब देखेंगे। You must remember that the symbols of all units are written in singular. आपको ध्यान रखना चाहिए कि जितने भी यूनिट्स हैं, जैसे कि स्पीड का जो भी यूनिट है या फिर टाइम का जो भी यूनिट है, वेट का जो भी यूनिट है, उसे हमेशा सिंगुलर में लिखते हैं। इससे क्या मतलब है, इस एग्जाम्पल में बताया गया है कि for example we write 50 kilometre and not 50 kilometres.
ऐसे देखें तो 50 एक से ज़्यादा लगता है, तो आइडियली इसमें एस लगना चाहिए था, ये प्लूरल होना चाहिए था, लेकिन हम इसे ऐसा लिखते नहीं हैं। अगर हमें 50 किलोमीटर कहना है तो हम 50 किलोमीटर ही कहते हैं, ऐसे सिंबल के फॉर्म में 50 के एम लिखते हैं, 50 के एम एस नहीं लिखते। उसी तरह अगर 8 सेंटीमीटर बताना है तो हम 8 सी एम लिखते हैं, 8 सी एम एस नहीं लिखते हैं, 8 सेंटीमीटर्स नहीं लिखते हैं, 8 सेंटीमीटर लिखते हैं। मतलब यूनिट्स हमेशा सिंगुलर रहते हैं। Boojho is wondering how many seconds there are in a day and how many hours are in a year. Can you help him? तो एक दिन में कितने सेकंड है ये बूझो निकालना चाहता है। तो हमें एक मिनट में 60 सेकंड है ये पता है, एक घंटे में 60 मिनट हैं ये पता है, दिन में 24 घंटे हैं हमें ये पता है। तो इन सभी को अगर गुना कर लें, इन सभी को अगर मल्टीप्लाई कर लें तो हमें पता चल जाएगा कि एक दिन में कितने सेकंड्स हैं। उसी तरह एक दिन में 24 घंटे होते हैं और एक साल में 365 या 366 दिन होते हैं, 365 और 366 डेज होते हैं। तो इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई कर लें तो एक साल में कितने घंटे हैं ये हमें पता चल जाएगा। इसके बाद है एक छोटी सी कहानी जिसमें टाइम पीरियड और पेंडुलम की डिस्कवरी के बारे में है। इन शॉर्ट ये कहानी ये है कि गैलीलियो एक चर्च में बैठे थे और एक चेन से एक लैंप लटक रहा था और वो लैंप हिल डुल रहा था, मूव कर रहा था, और इसी से गैलीलियो ने एक ऑब्जर्वेशन निकाला, एक चीज़ नोटिस करी और वही आगे चल के सिंपल पेंडुलम की तरह डेवलप हुआ। सिंपल पेंडुलम का डेवलपमेंट वही से होता है। ये इंटरेस्टिंग कहानी है, आप एक बार पढ़िए इसे। हमने चूंकि सिंपल पेंडुलम के बारे में ऑलरेडी देख लिया है सो मैं इसे यहाँ स्किप कर रहा हूँ। Different units of time are used depending on the need. जिस तरह ज़रूरत पड़ती है उस तरह समय के अलग-अलग यूनिट्स को यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर काफ़ी छोटे समय को दिखाना होगा तो हम सेकंड्स में बताएंगे, वहीं अगर बड़े समय को दिखाना है तो हम घंटे या फिर दिनों में बताते हैं। सो, जिस तरह ज़रूरत होती है समय के उस यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर छोटे यूनिट की ज़रूरत है तो छोटे यूनिट का, अगर बड़े यूनिट की ज़रूरत है तो बड़े यूनिट का इस्तेमाल होता है। इसे यहाँ एक एग्जाम्पल से समझाया गया है कि it is convenient to express your age in years rather than in days और आवर्स। जैसे कि हमसे अगर कोई हमारी उम्र पूछता है तो हम उसे सालों में बताते हैं कि मेरी उम्र 15 साल है, 20 साल है। इसे हम मिनट या घंटों में नहीं बताते, दिनों में नहीं बताते। Similarly, it will not be wise to express in year the time taken by you to cover the distance between your home and your school. उसी तरह जितना समय हमें अपने घर से अपने स्कूल पहुंचने में लगा, इस समय को हम ईयर्स में नहीं बताते, इस समय को हम जनरली मिनट या घंटों में बताते हैं। तो जितना बड़ा या जितना छोटा समय है उस हिसाब से हम टाइम की यूनिट को चुन लेते हैं कन्वीनियंटली। How small और large is a time interval of 1 second. एक सेकेंड कितना छोटा या फिर कितना बड़ा है। The time taken in saying aloud 2001 is nearby one second. ये जो यहाँ सेंटेंस लिखा है 2001, इस सेंटेंस को बोलने में जितना समय लगा वो लगभग एक सेकंड के बराबर है। Verify it by counting aloud from 2001 to 2010। आप 2001 से 2010 तक काउंट करके ये वेरीफाई कीजिए कि इन सभी वर्ड्स को बोलने में एक ही सेकंड समय लग रहा है कि नहीं। The pulse of a normal healthy adult at rest beats about 72 times in a minute, that is about 12 times in 10 seconds. एक स्वस्थ आदमी की धड़कन एक मिनट में 72 बार होती है। एक स्वस्थ आदमी का दिल 72 बार धड़कता है। अगर आप महसूस करेंगे अपने हार्ट बीट को तो आपको एक मिनट में ये 72 टाइम्स धड़कता मालूम पड़ेगा और 10 सेकंड में ये 12 बार धड़कता है, 12 times in 10 second. This rate may be slightly higher for children. बच्चों के लिए ये रेट कुछ ज़्यादा हो सकता है, एक मिनट में 72 टाइम्स से ज़्यादा बीट कर सकता है उनका heart. Paheli wondered how time was measured when pendulum clocks were not available. Paheli सोच रही है कि समय उस समय कैसे मेजर किया जाता होगा जब पेंडुलम क्लॉक्स अवेलेबल नहीं थे, उपलब्ध नहीं थे। तो उस समय कुछ दूसरे तरह की घड़ियों का इस्तेमाल किया जाता था। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, इनकी इमेजेस भी देखेंगे। Many time measuring devices were used in different parts of the world before the pendulum clocks became popular. Pendulum clocks के पॉपुलर होने से पहले बहुत अलग तरह की घड़ियां दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में प्रयोग की जाती थी, उपयोग की जाती थी। Sundials, water clocks and sand clocks are some example of such devices. तो टाइम को मेजर करने के लिए पहले लोग सनडायल का इस्तेमाल करते थे या फिर वाटर क्लॉक का इस्तेमाल करते थे या फिर सैंड क्लॉक का इस्तेमाल करते थे। तो इस तरह समय को नापा जाता था, टाइम का ट्रैक रखा जाता था। Different designs of these devices were developed in different parts of the world, figure 13.5। तो सन डायल या फिर वाटर क्लॉक या फिर सैंड क्लॉक के अलग-अलग डिजाइन दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में मिलते हैं। इसे दिखाया गया है फिगर 13.5 जो यहाँ नीचे दिया है। आप देखेंगे यहाँ इस इमेज में एक बड़ा सा सन डायल है जो कि जंतर मंतर दिल्ली में है। वहीं अगर सैंड क्लॉक की बात करें तो ये एक सैंड क्लॉक है, यहाँ ऊपर सैंड रहता है और ये सैंड ऊपर से नीचे को गिरता रहता है और ये पूरा सैंड नीचे गिरने में जितना समय लगा उसे टाइम का एक इंटरवल कह सकते हैं। और जब ये सैंड पूरी तरह नीचे गिर जाएगा तो फिर इस सैंड क्लॉक को उलट कर रख देंगे और ये फिर से गिरना शुरू होगा। तो इस तरह हम टाइम का एक पैमाना बना सकते थे और सैंड क्लॉक को यूज किया जाता था। वहीं ये है एक वाटर क्लॉक। इसमें क्या विशेष है तो इसमें एक ये कंटेनर है जिसमें एक छोटा सा छेद है जिससे पानी अंदर एंटर कर सकता था, और ये एक बड़ा सा कंटेनर है जिसमें पानी भरा है, और इस वाले छोटे कंटेनर को इस बड़े वाले कंटेनर में रखेंगे और पानी जितनी देर में इस छोटे कंटेनर में भर जाएगा वो एक फिक्स टाइम होगा। हर बार ये कंटेनर उसी टाइम में भरेगा, उतना ही समय लेगा भरने में, क्योंकि छेद का साइज फिक्स है, इस होल का जो साइज है वो फिक्स है। तो इस तरह से भी समय को नापा जाता था। तो ये है वाटर क्लॉक, ये है सैंड क्लॉक और ये है सन डायल। सन डायल में सूरज का प्रकाश जिस तरह पड़ता है और जैसी छाया बनती है उस हिसाब से हम अंदाजा लगाते हैं कि अभी इतना समय हो रहा होगा। तो ये कुछ क्लॉक के टाइप्स थे बिफोर पेंडुलम क्लॉक। तो इसी के साथ मेजरिंग टाइम वाला हमारा सेक्शन खत्म होता है। अब आइए देखते हैं section 13.4 measuring speed. Having learned how to measure time and distance, you can calculate the speed of an object. Let us find the speed of a ball moving along the ground. अब चूंकि हमने डिस्टेंस के बारे में जान लिया है और टाइम के बारे में भी जान लिया है, तो अब हम स्पीड कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि स्पीड का हम फॉर्मूला जानते हैं डिस्टेंस बाई टाइम। डिस्टेंस को अगर टाइम से डिवाइड कर दें तो हमें स्पीड मिल जाएगा। तो आइए किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड को कैलकुलेट करके देखते हैं। यह है एक्टिविटी 13.3। इसमें एक बॉल जो ग्राउंड पे मूव कर रहा है उसकी स्पीड हम कैलकुलेट करने वाले हैं। Draw a straight line on the ground with chalk powder और lime and ask one of your friends to stand 1 और 2 मीटर अवे फ्रॉम it. ज़मीन पर हमें एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है, जैसा कि यहाँ इस बच्चे ने ऐसे ड्रॉ कर रखी है। ये लाइन हम चॉक पाउडर या फिर चूने से ड्रॉ कर सकते हैं और फिर हमें हमारे एक दोस्त को इस लाइन से 1 या 2 मीटर दूर यहाँ ऐसे खड़े करना है। Let your friend gently roll a ball along the ground in a direction perpendicular to the line. Perpendicular का मतलब है 90 डिग्री पे। अगर लाइन ऐसे है तो इसके सीध में यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बने, उसे ही परपेंडिकुलर कहते हैं। तो ये जो दोस्त हमने अपनी इस लाइन के 1 या 2 मीटर दूर खड़े करके रखा था, इसे हम कहेंगे कि भाई आप एक बॉल को जमीन पे रोल करो, इस तरह आगे की तरफ ढकेलो, और ये जो बॉल का पाथ होना चाहिए, बॉल जिस रास्ते से आएगा वो परपेंडिकुलर हो, वो इस लाइन से 90 डिग्री का एंगल बनाता हो। यहाँ पे आपको ये टेढ़ा लग रहा है क्योंकि ये एक थ्री डी इमेज को बनाने की कोशिश है। ये पूरा ग्राउंड होगा और इस पे ये बॉल रोल कर रहा है, तो आप मान के चलिए कि ये जो लाइन है इसके साथ 90 डिग्री का एंगल बना रही होगी। तो अब जब बॉल रोल कर दिया गया है उसके बाद note the time at the moment the ball crosses the line and also when it comes to rest. How much time does the ball take to come to rest. तो अब जिस समय ये बॉल इस लाइन को क्रॉस करती है, इस लाइन को पार करती है, वो समय हमें नोट करना है। और ये बॉल जो मूव कर रही थी कब रुक जाएगी, जिस समय पे रुकेगी वो समय हमें नोट करना है। तो जिस टाइम इस लाइन को क्रॉस किया और जिस टाइम ये बॉल मूव करना बंद कर देगी, ये दोनों टाइम हम नोट करेंगे। तो पूछा जा रहा है कि कितना टाइम लिया बॉल ने, तो वो हम जानेंगे। Measure the distance between the point at which the ball crosses the line and the point where it comes to rest. तो अब बॉल जहां रुका है उस पॉइंट से हमारे लाइन की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो हमें मेजर करना है, नापना है। You can use a scale और अ मेजरिंग टेप। इस डिस्टेंस को नापने के लिए आप एक स्केल या फिर एक मेजरिंग टेप का सहारा ले सकते हैं। Let different groups repeat the activity. अलग-अलग लोगों को ये एक्टिविटी करने दीजिए। Record the measurement in table 13.3 और टेबल 13.3 में हम अपने इस ऑब्जर्वेशन को यहाँ नोट करेंगे। ग्रुप का नाम सबसे पहले कॉलम में, कितना डिस्टेंस मूव किया बॉल ने मीटर में, कितना समय लिया बॉल ने इस डिस्टेंस को मूव करने में, ये सेकंड में, और फिर कितनी स्पीड रही हमारी बॉल की मीटर पर सेकंड में, इन दोनों को डिवाइड करके हम यहाँ लिखेंगे। तो ये एक्टिविटी हमें करनी है। In each case calculate the speed of the ball. तो स्पीड ऑफ द बॉल हम कैलकुलेट करेंगे। You may now like to compare your speed of walking और cycling with that of your friends. अब चूंकि हमें स्पीड निकालना पता है तो हम अपने वॉक करने की स्पीड या फिर साइकिल चलाने की स्पीड निकालकर अपने दोस्तों के साथ कंपेयर कर सकते हैं। You need to know the distance of the school from your home और फ्रॉम सम अदर पॉइंट। आपको अपने स्कूल की डिस्टेंस अपने घर से पता हो, आपके स्कूल की दूरी पता हो अपने घर से, या फिर और किसी दूसरे जगह से आपकी स्कूल की दूरी आपको पता हो, और फिर अगर आप टाइम नोट कर लें कि कितना टाइम लग रहा है आपको स्कूल पहुंचने में, तो आप स्पीड आसानी से निकाल सकते हैं। Each one of you can then measure the time taken to cover that distance and calculate your speed. कितना समय लगा आपको स्कूल पहुंचने में ये जानकर और डिस्टेंस को जानकर आप अपनी स्पीड, स्कूल पहुंचने की स्पीड निकाल सकते हैं। It may be interesting to know who amongst you is the fastest. ये काफ़ी दिलचस्प होगा जानना कि आप सब में से कौन सबसे तेज है। Speed of some living organisms are given in table 13.4 in kilometre per hour. तो ये है टेबल 13.4। इसमें कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, इनकी स्पीड दे रखी है कि ये कितने तेज चलते या उड़ते हैं। जैसे कि फाल्कन एक बर्ड है जिसकी स्पीड 320 किलोमीटर पर आवर है, मतलब ये फाल्कन बर्ड एक घंटे में 320 किलोमीटर तक ट्रेवल कर सकता है। उसी तरह चीते की स्पीड दे रखी है, ब्लू फिश की स्पीड दे रखी है, स्नेल की भी स्पीड दे रखी है। तो ये सबसे ज़्यादा है और ये सबसे कम है, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। You can calculate the speed in metre per second yourself.
तो ये स्पीड किलोमीटर पर आवर में दे रखी है। हमें इस स्पीड को अगर मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना हो तो क्या करेंगे? तो इस स्पीड 320 को मैं 320 किलोमीटर पर आवर भी लिख सकता हूँ। इसे इसकी यूनिट के साथ लिख दिया। अब इस 320 किलोमीटर पर आवर को अगर मैं कुछ ऐसे लिखूं कि 320 किलोमीटर डिवाइडेड बाई वन आवर, यही मतलब है। इसे हम पढ़ते हैं 320 किलोमीटर पर आवर। पर आवर मतलब हर घंटे 320 किलोमीटर ये ट्रेवल करेगा। तो इसे अब हमें मीटर पर सेकंड में बदलना है। तो 320 किलोमीटर को अगर मीटर में बदलेंगे तो हम जानते हैं कि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होता है। तो इसे हम लिख सकते हैं 320 इंटू वन थाउजेंड मीटर, ठीक है, ये किलोमीटर मीटर में कन्वर्ट हो गया, डिवाइडेड बाई वन आवर है। तो हम जानते हैं कि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। इसका मतलब इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि एक घंटे में इतने सेकंड्स होते हैं। तो ये यहाँ पे अब घंटे की जगह हम सेकंड लिख पाएंगे। तो यही काम जो आप ऊपर देख रहे हैं यहाँ पे हो रखा है। और फिर यहाँ पे ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, और भी अगर आप आगे कैंसिल करना चाहें तो ये पाँच हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, मतलब दोनों को दो से डिवाइड कर दिया, और ये भी तीन हो जाएगा और ये वन सिक्सटी हो जाएगा। तो अगर हम 160 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 800 मीटर अपॉन 9 सेकेंड्स। तो हमें इसे पर सेकंड में बताना है, मतलब कि एक सेकंड में ये कितना मीटर चलेगा। तो अगर हम 800 को 9 से डिवाइड कर दें तो ये कुछ डेसिमल में आएगा। तो ये आता है 88.88 मीटर पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में ये इतने मीटर ट्रेवल करेगा। इन दोनों को डिवाइड कर दिया है बस। तो ये पूरी कहानी हो गई आपकी मीटर पर सेकंड और किलोमीटर पर आवर के कन्वर्जन की। तो आइए हम अब आगे देखते हैं। तो अब हमने यहाँ मीटर पर सेकंड में स्पीड कैलकुलेट कर लिया है। अब आगे है कि rockets launching satellites into earth's orbit often attain speeds up to 8 kilometer per second. वो रॉकेट जो सैटेलाइट को ऑर्बिट में छोड़ने के लिए धरती से लॉन्च किए जाते हैं हमारी इसरो के द्वारा या फिर नासा के द्वारा, उसमें जो रॉकेट की स्पीड होती है वो लगभग 8 किलोमीटर पर सेकंड होती है। मतलब वो रॉकेट एक सेकंड में 8 किलोमीटर ट्रैवल करता है। On the other hand a tortoise can move only with a speed of about 8 centimetre per second. एक कछुआ काफ़ी धीरे चलता है, वो केवल 8 सेंटीमीटर ही ट्रेवल कर सकता है एक सेकंड में। Can you calculate how fast is the rocket compared with the tortoise? तो क्या आप कंपेयर कर सकते हैं, क्या आप बता सकते हैं कि जो रॉकेट है वो टॉर्टोइज से कितना ज़्यादा तेज है?
इसे हम मल्टीपल्स में बता सकते हैं कि 10 गुना तेज है कि 20 गुना तेज है। तो इसके लिए क्या करेंगे कि इस किलोमीटर पर सेकंड को सेंटीमीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो 8 किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर्स होते हैं हमें ये जानना चाहिए। तो हम जानते हैं कि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है, तो 8 किलोमीटर में ऑब्वियसली 8000 मीटर्स होंगे और एक मीटर में चूंकि 100 सेंटीमीटर होता है तो 8000 मीटर में इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर्स होंगे। तो अगर हम रॉकेट की स्पीड सेंटीमीटर पर सेकेंड में बताने की कोशिश करें तो ये कुछ होगा 8000 इंटू हंड्रेड, इसका मतलब 8 लाख सेंटीमीटर पर सेकेंड। और टॉर्टोइज की स्पीड है 8 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो अगर हम ये जानना चाहें कि रॉकेट कितना फास्ट है टॉर्टोइज से, तो इसे हम मल्टीपल्स में बताएंगे कि रॉकेट की स्पीड 10,000 टाइम्स ज़्यादा है टॉर्टोइज के स्पीड से, क्योंकि इस 8 सेंटीमीटर पर सेकेंड में जो कि टॉर्टोइज की स्पीड है उसमें हम 10,000 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें रॉकेट की स्पीड मिल जाती है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि रॉकेट की स्पीड 10,000 टाइम्स ज़्यादा है टॉर्टोइज के स्पीड से। तो I hope आपको ये क्लियर है। Once you know the speed of an object, you can find the distance moved by it in a given time. एक बार अगर आपको ऑब्जेक्ट की स्पीड का पता चल जाए तो एक गिवन टाइम में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा हम ये भी निकाल सकते हैं। कहने का चाहिए कि हमें अगर पता है कि कोई चीज़ की स्पीड कितनी है, जैसे कि अगर मुझे पता है कि कार की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है, एक घंटे में कार 50 किलोमीटर ट्रैवल करती है, तो अगर मुझे पता करना है कि कार 10 घंटे में कितना ट्रैवल कर चुकी होगी तो मैं 50 को 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा। इसका मतलब है कि 500 किलोमीटर कार ट्रैवल कर चुकी होगी 10 घंटे में। तो इससे हम क्या इन्फर कर सकते हैं कि हमें अगर स्पीड पता हो और टाइम पता हो तो हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं। इनफैक्ट जो स्पीड का फॉर्मूला है that is distance by time, इसमें से कोई दो चीज़ हमें पता हो तो हम तीसरी निकाल सकते हैं। All you have to do is to multiply the speed by time. Thus distance covered equal to speed into time. तो एक बार अगर हम अपने स्पीड के फॉर्मूले को देखें तो स्पीड का फॉर्मूला था हमारा speed equal to distance by time. यहाँ से अगर हमें डिस्टेंस निकालना होगा तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाता है, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है। तो डिस्टेंस इक्वल टू लिखते हैं speed into time, time equal to उसी तरह हो जाता है डिस्टेंस बाई स्पीड। तो हमें कुछ भी निकालना हो, स्पीड निकालना हो, डिस्टेंस निकालना हो, टाइम निकालना हो, तो हम इन तीनों फॉर्मूले को यूज करके निकाल सकते हैं। और ये तीनों फॉर्मूले एक ही इसी पेरेंट फॉर्मूले से आते हैं कि speed equal to distance by time. आप टाइम निकाल लो, स्पीड निकाल लो या फिर डिस्टेंस निकाल लो। तो I hope आपको ये क्लियर है। ये काफ़ी गंदा हो गया इसलिए इसे मिटा रहा हूँ। तो I hope आपको अब ये क्लियर है कि ये फॉर्मूला किस तरह आया। वैसे अगर आप चाहें तो इसे याद भी रखिएगा। आइए अब आगे देखें। You can also find the time an object would take to cover a distance while moving with a given speed. वही बात कि अगर हमें डिस्टेंस पता हो और स्पीड पता हो तो हम टाइम निकाल सकते हैं। यही तो कहा कि you can also find time an object would take, कितना समय एक ऑब्जेक्ट लेगा एक गिवन डिस्टेंस को कवर करने के लिए जब वो एक खास स्पीड से मूव कर रहा हो। मतलब कि हमें स्पीड का पता है, हमें डिस्टेंस का पता है और हम फिर टाइम निकाल सकते हैं। ठीक है, और इसके लिए यहाँ पे फॉर्मूला भी दे रखा है कि time taken equal to distance by speed. तो आप ये तीनों फॉर्मूला याद रखिएगा। टाइम का formula distance by speed, distance का फॉर्मूला स्पीड इनटू टाइम और speed equal to distance by time. अगर आप एक भी याद रखेंगे फिर भी जरूरत पड़ने पर आप ये फॉर्मूलाज निकाल सकते हैं, डिराइव कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। Boojho wants to know whether there is any device that measures the speed. Boojho जानना चाहता है कि क्या कोई ऐसी डिवाइस है जो स्पीड को मेजर करती हो, नापती हो। तो हाँ, ऐसी डिवाइस है। You might have seen a meter fitted on top of a scooter और अ मोटरसाइकिल। आपने मोटरसाइकिल या स्कूटर पे एक मीटर लगा देखा होगा। Similarly, meters can be seen on the dashboards of cars, buses and other vehicles. Figure 13.7। तो ये जो मीटर मोटरसाइकिल या स्कूटर के ऊपर फिट होते हैं, ये हमें कार की डैशबोर्ड में या फिर बस के डैशबोर्ड में भी देखने को मिल सकते हैं और इसे फिगर 13.7 में भी दिखाया गया है। तो ये है वो मीटर, इसी का एक इनलार्ज्ड इमेज यहाँ दिखाया गया है। इसे हम स्पीडोमीटर कहते हैं। ये स्पीड को नापने के काम में आता है। और यहाँ जो इमेज दिखाई गई है वो कार का डैशबोर्ड है, जहाँ पे स्पीड दिखाई देता है, फ्यूल दिखाई देता है और भी इंडिकेशंस होते हैं। Figure 13.7 shows the dashboard of a car. Note that one of the meters has kilometre per hour written at one corner. आप इस स्पीडोमीटर को अगर देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे किलोमीटर पर आवर लिखा हुआ है। मतलब कि ये जो स्पीडोमीटर है, ये जो भी मीटर है, ये किलोमीटर पर आवर में स्पीड को मेजर करती है। अगर ये सुई यहाँ 40 पे है, इसका मतलब है कि कार 40 किलोमीटर पर आवर से मूव कर रही है। कार की स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर होगी उस समय जब ये सुई यहाँ 40 को टच कर रही होगी। यही मतलब है इसका। This is called a speedometer. इस वाले डिवाइस को हम स्पीडोमीटर कहते हैं। It records the speed directly in kilometre per hour. ये वाली मीटर स्पीड को किलोमीटर पर आवर में।
रिकॉर्ड करती है, मेज़र करती है। There is also another meter that measures the distance moved by the vehicle. This meter is known as an odometer. ये वाली जो मीटर आप देख रहे हैं जहाँ पे टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड दिखाया जाता है, कार ने अब तक कुल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है अपनी लाइफ टाइम में, वो यहाँ पे दिखाया जाता है। और ध्यान दीजिए ये भी किलोमीटर में है। तो जैसे जैसे गाड़ी आगे बढ़ती जाती है ये ओडोमीटर की रीडिंग अपडेट होती जाती है, ये भी आगे को बढ़ती जाती है। तो ये टोटल डिस्टेंस मेजर्ड को दिखाने वाला मीटर है, इसे हम ओडोमीटर कहते हैं। मतलब कि डिस्टेंस नापने वाले मीटर को ओडोमीटर कहेंगे, स्पीड नापने वाले मीटर को स्पीडोमीटर कहेंगे। स्पीडोमीटर तो आसान है, स्पीड का जो भी मीटर है वो स्पीडोमीटर है, लेकिन डिस्टेंस को नापने वाला जो मीटर है वो ओडोमीटर है, ये बात याद रखिएगा। While going for a school picnic, Paheli decided to note the reading on the odometer of the bus after every 30 minutes till the end of the journey. Paheli जब पिकनिक पे जा रही थी तो उसने डिसाइड किया कि ओडोमीटर पे जो भी रीडिंग है बस की वो वह नोट करेगी, हर 30 मिनट पे ओडोमीटर की रीडिंग वह नोट करेगी। उसकी जो भी रीडिंग है वो टेबल 13.5 में यहाँ दिखाई गई है। हर 30 मिनट्स पे उसने ओडोमीटर की रीडिंग ली है। तो शुरुआत में रीडिंग कितनी थी, जैसे कि पहेली की गाड़ी अगर 8 बजे चलना शुरू करी होगी तो शुरुआत में जब डिस्टेंस 0 किलोमीटर था, गाड़ी रुकी हुई थी, तब ओडोमीटर की रीडिंग इतनी थी। आधे घंटे बाद उसकी रीडिंग इतनी हुई और फिर हर आधे घंटे पे उसने रीडिंग ली है और वो रीडिंग रेस्पेक्टिवली यहाँ लिखी हुई है। तो आइए अब आगे देखते हैं। Can you tell how far was the picnic spot from the school. तो क्या आप इस टेबल को देखकर बता सकते हैं कि जो पिकनिक वाली जगह थी वो स्कूल से कितनी दूरी पर थी। तो यहाँ पे अगर आप डिस्टेंस वाले में देखेंगे तो जो आखिरी डिस्टेंस है वो है 80 किलोमीटर, मतलब टोटल डिस्टेंस जो ट्रेवल हुआ है वो है 80 किलोमीटर। इसका मतलब है कि जो पिकनिक का स्पॉट था, जो भी पिकनिक की जगह थी, वो 80 किलोमीटर्स दूर थी स्कूल से। Can you calculate the speed of the bus. तो अगर हमें स्पीड कैलकुलेट करना है तो हमें डिस्टेंस चाहिए और टाइम चाहिए। तो डिस्टेंस हमें यहाँ पता चल गया कि जो फाइनल डिस्टेंस है वो 80 किलोमीटर है, 0 किलोमीटर से शुरू होके 80 किलोमीटर तक पहुँचा है। ये ओडोमीटर की रीडिंग आप घटाकर भी निकाल सकते हैं, जैसे कि शुरुआत में ओडोमीटर की रीडिंग इतनी थी, अंत में वो इतनी हो गई। तो अगर हम घटा दें इन दोनों को, सब्ट्रैक्ट कर दें, 36620 को अगर 36540 से घटा दें तो हमें 00080 ये मिलेगा और ये किलोमीटर में है। ध्यान रखें ओडोमीटर की रीडिंग किलोमीटर में होती है। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया कि जो भी पिकनिक का स्पॉट था वो 80 किलोमीटर दूर था। ठीक है, इसका मतलब कि हमें डिस्टेंस पता है और यहाँ पे टाइम भी दे रखा है और स्पीड निकालने के लिए डिस्टेंस चाहिए और टाइम चाहिए। तो टाइम देखेंगे तो 8 ए एम पे शुरू हुआ था, मतलब 8 बजे सुबह गाड़ी चली थी और 10 बजे पहुंच गई, मतलब 2 घंटा लगा। तो 80 किलोमीटर टोटल डिस्टेंस था और 2 आवर हमारा टाइम लगा। तो इन दोनों को अगर डिवाइड कर दें तो 40 आएगा और इसकी यूनिट क्या होगी, किलोमीटर पर आवर, क्योंकि डिस्टेंस हमने किलोमीटर में लिया है, टाइम हमने आवर में लिया है। तो जो भी बस से वो लोग पिकनिक पे जा रहे थे उसकी स्पीड कितनी हुई, 40 किलोमीटर पर आवर। मैं इसे मिटा रहा हूँ, आई होप आपको ये क्लियर है। तो हमने डिस्टेंस देख ली, हमने स्पीड देख ली। अब अगला, looking at the table Boojho asked Paheli whether she can tell how far they would have travelled till 9:45 A M. तो टेबल में देखकर बूझो ने पहेली से पूछा कि क्या वो बता सकती है कि 9:45 ए एम पे बस कहाँ पहुंची होगी, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा बस ने 9:45 ए एम पे। 9:45 का समय 9:30 से 15 मिनट्स बाद का समय है, मतलब जो भी डिस्टेंस ट्रेवल्ड होगा वो 60 किलोमीटर और 80 किलोमीटर के बीच में होगा। ये क्लियर है आपको, क्योंकि 9:30 तक तो बस ने जो भी डिस्टेंस कवर किया था वो तो कर ही लिया था। 15 मिनट्स में बस थोड़ा और दूर चलेगी, तो ऑब्वियसली जो भी डिस्टेंस ट्रेवल्ड होगा वो 60 से ज़्यादा होगा और 80 से कम होगा, इसी बीच का कोई डिस्टेंस होगा। ठीक है, अब चूंकि हमें बस की स्पीड पता है जो हमने अभी अभी कैलकुलेट करी 40 किलोमीटर्स पर आवर, यानी कि हर घंटे में बस 40 किलोमीटर ट्रैवल कर रही है, 40 किलोमीटर ट्रैवल कर रही है। एक घंटे में अगर 40 किलोमीटर ट्रैवल कर रही है तो आधे घंटे में कितना ट्रैवल करेगी, ऑब्वियसली इसका आधा ट्रैवल करेगी, 40 by two that is 20 kilometre आधे घंटे में ट्रैवल कर रही है। आधे घंटे का मतलब 30 मिनट्स में ये 20 किलोमीटर ट्रैवल कर रही है। अगर हम इसका भी आधा करें, 15 मिनट्स की बात करें तो ये कितना ट्रैवल करेगी, 20 बाई टू करेगी, इसका मतलब है कि 10 किलोमीटर ट्रैवल करेगी। यानी कि अब हमने यहाँ से कैलकुलेट किया कि 15 मिनट में ये 10 किलोमीटर ट्रैवल करने वाली है, मतलब 10 किलोमीटर ज़्यादा और चलेगी ये 15 मिनट में, 15 मिनट्स में। तो अगर इस 60 में हम 10 जोड़ दें तो वो 70 होता है। तो 945 पे जो पोजीशन होगी बस की वो 70 किलोमीटर वाली होगी, यानी कि टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड जो ओडोमीटर की रीडिंग होगी वो 36610 होगी। हमने इसमें 10 किलोमीटर ऐड कर दिया, तो आई होप आपको ये क्लियर है। तो इसी तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि किसी भी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे बस की क्या पोजीशन होगी। तो आइए अब आगे देखते हैं। Paheli had no answer to this question. Paheli ने इस सवाल का जवाब नहीं दिया।
They went to their teacher, वे अपने टीचर के पास गए। She told them that one way to solve this problem is to plot a distance time graph. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और तरीका ये है कि वे डिस्टेंस टाइम ग्राफ को प्लॉट करें। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्लॉट कैसे करते हैं ये हम अभी थोड़ी देर में देखने वाले हैं। Let us find out how such a graph is plotted. आइए देखें किस तरह प्लॉट किया जाता है एक डिस्टेंस टाइम ग्राफ को। तो अगला सेक्शन ही है हमारा 13.5 distance time graph. You might have seen that newspapers, magazines etcetera present information in various forms of graphs to make it interesting. आपने पेपर या फिर मैगजीन्स में इस तरह के ग्राफ देखे होंगे जो कि डेटा को रिप्रेजेंट करते हैं और किसी भी आर्टिकल को ये इंटरेस्टिंग बनाते हैं, सुंदर बनाते हैं। The type of graph shown in figure 13.8 is known as a bar graph. ये जो फिगर 13.8 है इसमें ये जो ग्राफ दिखाया गया है इस तरह के ग्राफ को बार ग्राफ कहते हैं। Another type of graphical representation is a pie chart, figure 13.9. नीचे ये है फिगर 13.9, इसमें ये जो ग्राफ दिखाया गया है इस तरह के ग्राफ को हम पाई चार्ट कहते हैं। The graph shown in figure 13.10 is an example of a line graph. 13.10 में ये वाला जो ग्राफ है इसे लाइन ग्राफ कहा जाता है। The distance time graph is a line graph. तो जो भी डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाने की बात हम कर रहे हैं, जैसे हम 945 पे क्या डिस्टेंस होगा ये कैलकुलेट करने वाले हैं, तो ये जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ होगा वो लाइन ग्राफ होगा, मतलब कुछ इस तरह का ग्राफ होगा, मतलब हमारा ग्राफ कुछ ऐसा दिखेगा। The distance time graph is a line graph. Let us learn to make such a graph. आइए देखें एक लाइन ग्राफ किस तरह बनाते हैं। Take a sheet of graph paper. हमें एक इस तरह का ग्राफ पेपर लेना है। Draw two lines perpendicular to each other on it. हमें दो लाइन इस पे ड्रॉ करने हैं इस ग्राफ पेपर पे, जो कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों, एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल बनाते हों। As shown in figure 13.11। तो ये है फिगर 13.11 जैसा कि इसमें दिखाया गया है। आप देखेंगे इसमें दो लाइंस हैं, एक है y और y डैश, मतलब इन दो पॉइंट्स को मिलाने वाली जो लाइन है ये वाली लाइन, और दूसरी लाइन है x डैश और x, या फिर x या x डैश, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। तो इन दो पॉइंट से जो गुजर रही है लाइन ये वाली, ये एक लाइन है और इस पे ये 90 डिग्री का एंगल बना रही दूसरी लाइन y और y डैश है। Mark the horizontal lines as x O x dash. इन्होंने इस लाइन को दिखाने के लिए इस बीच वाले O को भी गिन लिया है। तो इस लाइन को हम इस तरह भी कह सकते हैं कि ये वाली लाइन एक्स डैश से भी गुजर रही है, ओ से भी गुजर रही है, एक्स से भी गुजर रही है। तो इसलिए इस लाइन को हम एक्स ओ एक्स डैश भी बुला सकते हैं। अगर इस ओ को न भी काउंट करें तो एक्स एक्स डैश भी बुला सकते हैं इस लाइन को, लेकिन चूंकि इन्होंने एक्स ओ एक्स डैश कहा है तो हम भी इसे एक्स ओ एक्स डैश कहेंगे और इस वाले को वाई ओ वाई डैश कहेंगे। किसी भी लाइन का इस तरह से नाम रखा जाता है। It is known as X axis. इस एक्स ओ एक्स डैश वाली लाइन को, इस वाली लाइन को हम एक्स एक्सिस भी कहते हैं और इस वाई ओ वाई डैश वाली लाइन को हम वाई एक्सिस कहते हैं। Similarly, mark the vertical line Y O Y dash, it is called Y axis. ठीक है। The point of intersection of X O X dash and Y O Y dash is known as origin. तो ये जो दो लाइन है जो एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री का एंगल बना रही हैं, जिनका हमने यहाँ पे नाम देखा एक्स ओ एक्स डैश और वाई ओ वाई डैश, ये दोनों लाइन जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, एक दूसरे को काट रही हैं, उस वाले पॉइंट को हम ओरिजिन कह रहे हैं, जिसे यहाँ ओ से दिखाया गया है। ठीक है, एक्स ओ एक्स डैश हमारी एक्स एक्सिस है, वाई ओ वाई डैश हमारी वाई एक्सिस है। ये दोनों लाइन जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, एक दूसरे को काट रही हैं, वो वाला पॉइंट हमारा ओरिजिन है, जिसे ओ से दिखाया गया है। ओ फॉर ओरिजिन आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। तो आइए अब आगे देखें। The two quantities between which the graph is drawn are shown along these two axes. तो जो भी दो चीज जिसके लिए ग्राफ बनाया जाएगा, जैसे कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाया जाएगा, तो ये डिस्टेंस और टाइम का रिलेशन दिखाएगा। नाम से ही क्लियर है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ, डिस्टेंस और टाइम का ग्राफ, तो ये डिस्टेंस और टाइम के बीच का कुछ रिलेशन दिखाएगा। तो डिस्टेंस को हम एक एक्सिस पे डिनोट करेंगे, टाइम को दूसरे एक्सिस पे डिनोट करेंगे और कुछ कुछ ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो वही कहा गया है कि जिन दो क्वांटिटीज का रिप्रेजेंटेशन होने वाला है इस ग्राफ पे, उसे इन दो एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हैं। ये बात पहले से बताई गई होती है कि कौन सा एक्सिस किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे कि इस वाले ग्राफ को देखिए, इसमें दो एक्सिस हैं, ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस। ये पूरी ऐसे दिखाया नहीं गया पूरा, बट आप इसे अगर बढ़ा देंगे तो ये ऐसे ही होगा। इसे ऐसे एक्सटेंड करते हैं हम लोग और इसे ऐसे ऐसे एक्सटेंड करते हैं, तो आप समझिए कि यहाँ ये जो ग्राफ बना है, ये ये वाला पोर्शन है जिधर ग्राफ, ये वाला ग्राफ बन रहा है। तो अगर रिप्रेजेंटेशन को देखें तो किन दो चीज़ों के बीच में ग्राफ बनाया गया है, तो देखिए ये वाला जो एक्सिस है ये एज को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये वाला जो एक्सिस है ये वेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसी तरह जो भी ग्राफ आप देखेंगे उसमें एक गिवन एक्सिस किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है ये लिखा गया होता है। ऊपर वाले ग्राफ में भी आप देखेंगे तो देखिए यहाँ भी नाइट्रोजन, अदर गैसेस, ऑक्सीजन, तो किस चीज़ को ये डिनोट कर रहा है ये बताया गया होता है। बार ग्राफ में भी देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये वाली एक्सिस ओवर को रिप्रेजेंट कर रही है और ये वाली एक्सिस रन्स को रिप्रेजेंट कर रही है। तो हमने किस एक्सिस में किस क्वांटिटी को रखा है ये हम लिखते हैं। तो यही बात कही गई है इस वाली लाइन में। किन दो क्वांटिटीज के बीच में ग्राफ बनाया गया है ये दिखाया जाता है दो एक्सिस के along. We show the positive value on the x-axis along OX. Similarly, the positive values on the y-axis are shown along OY. ठीक है, तो आइए इसे देखें ग्राफ में क्या कहा गया है। देखिए ये पूरा है हमारा x-axis और ये पूरा है y-axis। इसे मैं जरा पेन की मदद से समझाऊंगा। ये है हमारा x axis, ये है हमारा y axis। तो इन्होंने यहाँ एक बात कही है कि ये जो OX वाला रीजन है ये हमारा पॉजिटिव x axis को रिप्रेजेंट करता है और जो OY वाला रीजन है पॉजिटिव y axis को रिप्रेजेंट करता है। मतलब कि x axis में जो भी क्वांटिटीज यहाँ पे होंगी वो पॉजिटिव होंगी, मतलब प्लस वाली क्वांटिटीज होंगी, और जो भी क्वांटिटीज इधर लेफ्ट साइड में होंगी वो माइनस वाली क्वांटिटीज होंगी, नेगेटिव में होंगी। ठीक है, वहीं अगर y axis पे हमें कोई चीज़ पॉजिटिव में दिखानी हो, मतलब प्लस में दिखानी हो, तो उसे हम यहाँ दिखाते हैं, और y axis में अगर कुछ नेगेटिव में दिखाना हो तो हम यहाँ दिखाते हैं। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव अभी थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा होगा आपको। तो एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाने वाले हैं, तो मान लेते हैं कि एक बस चल रही है, उसका डिस्टेंस हम कैलकुलेट कर रहे हैं, जैसा कि बूझो और पहेली पिकनिक पे जा रहे थे। तो टाइम तो कभी नेगेटिव होगी नहीं, क्योंकि टाइम तो हमेशा आगे बढ़ती है, टाइम कभी पीछे थोड़ी जाती है। अगर 10 मिनट बीत गया तो वो तो हमेशा पॉजिटिव है, टाइम हमेशा प्लस होता जाता है, टाइम कभी पीछे नहीं जाता, टाइम कभी बैक नहीं आता। तो अगर मान लेते हैं कि एक्स एक्सिस को मैं कहूँगा कि अगर एक्स एक्सिस पे मैं टाइम दिखाने वाला हूँ, ठीक है, तो चूंकि टाइम एक ऐसी क्वांटिटी है जो जनरली पॉजिटिव रहती है, हमेशा आगे बढ़ती है, है ना, बढ़ते समय के साथ डिस्टेंस कैसे चेंज करेगा हम ये दिखाएंगे अपने ग्राफ में। तो हमें ऑब्वियसली टाइम को बढ़ाना पड़ेगा, टाइम हमेशा बढ़ेगा ही ऑब्वियसली। तो हम एक्स एक्सिस में इस वाले रीजन में पॉजिटिव चीज़ों को दिखाते हैं। टाइम चूंकि पॉजिटिव ही रहने वाला है, बढ़ने ही वाला है, तो टाइम को हम इसी रीजन में प्लॉट करेंगे, इसी रीजन में डिनोट करेंगे, ठीक है।
अब आते हैं डिस्टेंस पे। डिस्टेंस के बारे में भी सोचिए कि अगर समय बीत रहा है, लेट्स से 10 मिनट बीत गया और गाड़ी चल रही है, तो डिस्टेंस भी पॉजिटिव ही होने वाला है। गाड़ी कुछ ना कुछ दूरी तय करेगी, कुछ दूर आगे बढ़ेगी, 5 किलोमीटर बढ़े, 10 किलोमीटर बढ़े, 15 किलोमीटर बढ़े, बट आगे तो बढ़ी है, 2 किलोमीटर ही बढ़ी है बट बढ़ी है, मतलब पॉजिटिव ही रहने वाली है। तो पॉजिटिव में अगर मान लेते हैं मैं इसको कहूँ कि वाई एक्सिस पे मैं डिस्टेंस दिखाने वाला हूँ, ठीक है, तो ये भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव वैल्यू ही देने वाली है। मतलब वाई एक्सिस में पॉजिटिव चीज़ों को अगर यहाँ दिखाते हैं तो हमारी डिस्टेंस भी कुछ यहीं डिनोट हो रही होगी, टाइम यहाँ पे, डिस्टेंस यहाँ पे, और ग्राफ कुछ ऐसे ऐसे बन रहा होगा। तो आई होप आपको ये क्लियर है। वाई एक्सिस पे नेगेटिव चीज़ों को इधर दिखाते हैं, एक्स एक्सिस पे नेगेटिव चीज़ों को इधर दिखाते हैं। नेगेटिव अगर कोई ऐसी क्वांटिटी होगी जिसकी ज़रूरत हमें पड़े कि वो नेगेटिव में जाए तो हम उसे वहाँ डिनोट करते हैं, बट अभी के लिए नेगेटिव को इग्नोर करते हैं, पॉजिटिव चीज़ों को एक्स एक्सिस में इधर, वाई एक्सिस में ऊपर। In this chapter we shall consider only the positive value of quantities. इस चैप्टर में केवल पॉजिटिव वैल्यू वाली क्वांटिटीज़ को ही कंसिडर करेंगे। सो हमारा काम इस पूरे ग्राफ में केवल इतनी दूर का होगा, बाकी पे हमें ध्यान नहीं देना है, इसीलिए इसे शेड करके भी रखा है। आप देखेंगे भी, therefore we will only use the shaded part of the graph shown in figure 13.11। तो ये है हमारा 13.11 और ग्राफ में ये जो शेडेड पोर्शन है हमें केवल यहीं पे डील करना है। Boojho and Paheli found out the distance travelled by a car and the time taken by it to cover that distance. Their data is shown in table 13.6. तो बूझो और पहेली ने एक कार के डिस्टेंस और टाइम का डेटा इस टेबल 13.6 में कैलकुलेट किया है, इस टेबल 13.6 में नोट किया है। तो ये डेटा क्या है देखिए, कार ने जब कुछ भी समय नहीं लिया था तो कुछ भी ट्रेवल भी नहीं किया था, मतलब कार अगर रुकी हुई थी तो कार ने कोई समय भी नहीं लिया, कोई दूरी भी तय नहीं की, कार रुकी हुई थी, ठीक है। अब कार ने चलना शुरू किया तो कार ने एक मिनट में एक किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया, दूसरे मिनट में दो किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया था, तीसरे मिनट तक तीन किलोमीटर का डिस्टेंस और पांचवें मिनट तक उसी तरह पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया था। इसका मतलब है कि गाड़ी एक मिनट में एक किलोमीटर चल रही है, ऑब्वियसली ये देखकर पता चलता है। तो अब क्या सवाल है बुझो और पहेली क्या, ये देखते हैं। You can make the graph by following the steps given below. तो हमें इसका एक ग्राफ बनाना है, इसके क्या स्टेप्स होंगे वो यहाँ दे रखे हैं, आइए देखें। Draw two perpendicular lines to represent the two axes and mark them as OX and OY as in figure 13.11। तो जैसा कि फिगर 13.11 में दिखाया गया है, हमें एक OX और एक OY axis लेना है। ये दोनों पॉजिटिव एक्सिस हैं, टाइम भी आगे बढ़ रही है, डिस्टेंस भी आगे बढ़ रही है, तो हम इन्हीं दो एक्सिस को चुनने वाले हैं। Decide the quantities to be shown along x axis and that to be shown along y axis. In this case We show the time along X axis and distance along Y axis. तो हमें किस एक्सिस पे कौन सी क्वांटिटी शो करनी है वो डिसाइड करना होता है। तो यहाँ पे इन्होंने डिसाइड किया है कि एक्स एक्सिस पे टाइम दिखाएंगे, वाई एक्सिस पे डिस्टेंस दिखाएंगे। ठीक है, अगला स्टेप है कि choose a scale to represent the distance and another to represent the time on the graph. For motion of the car scale could be time 1 minute equal to 1 centimetre, distance 1 kilometre equal to 1 centimetre. तो स्केल की बात ये है कि ग्राफ पेपर पे हमारे पास जगह सीमित है, स्पेस लिमिटेड है। मान लेते हैं हमारी कॉपी अगर 15 सेंटीमीटर की है तो ग्राफ का जो पेपर है हमारे पास 15 सेंटीमीटर का ही है, लेकिन डिस्टेंस तो कार ने किलोमीटर्स में ट्रेवल किए हैं। इसका मतलब है कि हमें एक स्केल, एक पैमाना तय करना होगा कि मैं एक सेंटीमीटर को, ग्राफ पेपर के एक सेंटीमीटर को कार के ट्रेवल का एक किलोमीटर मानूंगा। ऐसा मान के चल सकते हैं, ऐसा स्केल हम इमेजिन कर सकते हैं, ऐसा स्केल बना सकते हैं। तो उसी स्केल की बात है। एक पैमाना यहाँ पे इन्होंने बताया है जिसमें ये कह रहे हैं कि एक सेंटीमीटर को एक मिनट माना गया है टाइम वाली एक्सिस का, और एक किलोमीटर को एक सेंटीमीटर में दिखाया गया है डिस्टेंस वाली एक्सिस में, क्योंकि डिस्टेंस वाली एक्सिस में हम किलोमीटर नोट कर रहे हैं, कितना किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया गाड़ी ने वो नोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने माना कि एक सेंटीमीटर में एक किलोमीटर को दिखाएंगे और गाड़ी जितना किलोमीटर ट्रैवल करी होगी वहाँ पे हम डिनोट कर देंगे, वहाँ पे मार्क कर देंगे, हमें पता चल जाएगा कि इतना डिस्टेंस ट्रैवल किया है बस ने या फिर कार ने। और टाइम भी अकॉर्डिंगली हम एज्यूम करके चलेंगे, क्योंकि हमारे पास स्पेस लिमिटेड है, हमें मानना पड़ेगा कुछ ना कुछ, क्योंकि एक किलोमीटर का ग्राफ पेपर तो हमें मिलेगा नहीं, तो हमें इसी से कुछ काम चलाना पड़ेगा। तो ग्राफ बनाने के प्रोसेस में ये स्केल का इमेजिन करना एक क्रिटिकल पार्ट है, और जो भी स्केल हम चुनते हैं वो ग्राफ बनाने के साथ साथ बताते भी हैं कि मैंने ये चीज़ इमेजिन करी है। Mark values for the time and the distance on the respective axis according to the scale you have chosen. For the motion of the car, mark the time 1 minute, 2 minute and so on on the x-axis from the origin O. Similarly, mark the distance 1 kilometer, 2 kilometer and so on on the y-axis, figure 13.2. इस वाले टेबल को एक बार और देखिए। टाइम यहाँ मिनट में दे रखा है और हमने इमेजिन किया है कि हम एक सेंटीमीटर को एक मिनट मानेंगे, तो यहाँ हमें दिखाना है पाँच मिनट तक के टाइम को, तो हम यहाँ पाँच सेंटीमीटर तक इस तरह मार्क कर सकते हैं कि ये हमारा एक मिनट वाला टाइम हुआ, ये दो मिनट, ये तीन, ये चार, ये पाँच मिनट वाला टाइम हुआ। तो ये पाँच सेंटीमीटर की जगह लेगा हमारे ग्राफ पेपर पे। ठीक है, उसी तरह अगर डिस्टेंस को हम देखें तो कितना डिस्टेंस हमें दिखाना है, हमें पाँच किलोमीटर तक का डिस्टेंस दिखाना है, और हमने ये माना है कि एक सेंटीमीटर को एक किलोमीटर दिखाएंगे अपने ग्राफ पेपर पे, तो हमें उसी तरह पाँच सेंटीमीटर तक ये मार्क करना होगा, थ्री फोर फाइव। इसका मतलब है कि ये जो डिस्टेंस वाला पैमाना है ये पाँच सेंटीमीटर का स्पेस ऑक्यूपाई करने वाला है हमारे ग्राफ पेपर पे। तो इस तरह हमने मार्क कर दिया। और अब यहाँ पे बात यह है कि एक मिनट के बाद ये एक किलोमीटर चला था, दो मिनट के बाद ये दो किलोमीटर चला था, मतलब जितने मिनट थे उतना किलोमीटर चला था। तो हम इन पॉइंट्स को मार्क कर देंगे कि एक मिनट पे ये एक किलोमीटर चला था, दो मिनट पे ये दो किलोमीटर चला था, तीन मिनट पे ये तीन किलोमीटर चला था, चार मिनट पे ये चार किलोमीटर और पाँच पे सिमिलरली पाँच किलोमीटर। और इन सभी पॉइंट्स को मिला देंगे तो जो भी ग्राफ बनेगा हमारा वही डिस्टेंस टाइम ग्राफ होगा। इस चीज़ को इन्होंने कुछ और भी स्टेप्स में बताया है, आइए देखें। Now you have to mark the points on the graph paper to represent each set of values for distance and time. तो जो भी सेट ऑफ वैल्यूज इस वाले टेबल में दी गई हैं, जैसे जीरो पे जीरो, वन पे वन, टू पे टू, जो जैसे हमने मार्क किया वही चीज़ हमें यहाँ पे ग्राफ पेपर में मार्क करने कहा गया है इस वाले स्टेप में। Observation recorded at S number one in table thirteen point six shows that at time zero minute the distance moved is also zero. तो इस वाले पहले सीरियल नंबर में जो चीज़ दिखाई गई है कि जीरो मिनट पे जो भी डिस्टेंस मूव्ड था वो भी जीरो था, तो इस वाले पॉइंट को डिनोट करेंगे यहाँ पे zero zero. The point corresponding to this set of values on graph will therefore be origin itself, क्योंकि ओरिजिन का कोऑर्डिनेट एक्स में भी जीरो है, वाई में भी जीरो है, मतलब वैल्यू की अगर बात करें तो एक्स की वैल्यू भी जीरो है, वाई की वैल्यू भी जीरो है इस क्रॉसिंग वाले पॉइंट पे, क्योंकि यहीं से शुरू हो रहा है, सब कुछ जीरो है यहाँ पे। तो ये भी एक पॉइंट है हमारे ग्राफ का और ये पहली एंट्री है हमारे टेबल की जिसे हम ग्राफ में डिनोट करने वाले हैं। ठीक है, after one minute the car has moved a distance of one kilometre. एक मिनट के समय के बाद, एक मिनट के टाइम के बाद कार ने जो भी डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो एक किलोमीटर का है। To mark this set of values look at the point that represent one minute on the X axis. तो एक्स एक्सिस पे जो वन मिनट को रिप्रेजेंट करता है वो वन सेंटीमीटर बाद वाला पॉइंट है ओरिजिन से, तो इस वाले पॉइंट को हम देखेंगे। Draw a line parallel to Y axis at this point. तो एक्स एक्सिस पे जो ये वाला पॉइंट है यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ये जो डॉटेड लाइन आपको दिख रही है ये वाली लाइन एक्स एक्सिस पे पॉइंट फाइंड करने के बाद वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ये डॉटेड लाइन होगी। Then draw a line parallel to X axis from the point corresponding to distance one kilometre on the Y axis. उसी तरह एक मिनट ट्रैवल करने के बाद डिस्टेंस ट्रेवल्ड जो था वो एक किलोमीटर था, तो एक किलोमीटर डिस्टेंस वाला जो भी पॉइंट होगा उस पॉइंट को फाइंड करने के बाद हम एक्स एक्सिस के पैरेलल एक डॉटेड लाइन ड्रॉ करेंगे।
ये दोनों डॉटेड लाइन जो हमने एक ही चीज़ एक ही रो के रिप्रेजेंटेशन के लिए ड्रॉ करी हैं, वो दोनों जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, मतलब कि ये जो डॉटेड लाइन है और ये जो डॉटेड लाइन है, ये दोनों जहाँ पे भी इंटरसेक्ट करेंगे, जहाँ पे भी काटेंगे एक दूसरे को, वो वाला पॉइंट हमारा ग्राफ का पॉइंट होगा। The point where these two lines intersect represents this set of values on the graph, figure 13.12। Similarly, mark on the graph paper the point corresponding to different set of values. इसी तरह जो दूसरे सेट ऑफ वैल्यूज़ हैं, जैसे कि दो मिनट के बाद दो किलोमीटर का, चार मिनट के बाद चार किलोमीटर का, तो ये सारे वैल्यूज़ हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे फाइंड करेंगे। इनके अलोंग ये वाली डॉटेड लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ से भी ये वाली डॉटेड लाइन, और ये दोनों जहाँ पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी वो पॉइंट होगा हमारे ग्राफ का। और फाइनली एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो उन सारे पॉइंट से पास करता होगा और वही हमारा फाइनल ग्राफ होगा। Figure 13.12 shows the set of points on the graph corresponding to positions of the car at various times. अलग-अलग समय पे क्या पोजीशन था कार का वो दिखाता है ये graph 13.2। Join all the points on the graph as shown in figure 13.13। It is a straight line. This is the distance time graph for the motion of the car. तो इन सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करने के बाद ये जो लाइन बनी है नई वाली, ये हमारा डिस्टेंस टाइम ग्राफ है जो कि यहाँ 13.13 में दिखाया गया है। ये एक स्ट्रेट लाइन होगी, सीधी लाइन होगी इस वाले केस में केवल, क्योंकि स्पीड कांस्टेंट थी, स्पीड बदल नहीं रही थी। If the distance time graph is a straight line, it indicates that the object is moving with a constant speed. अगर किसी भी डिस्टेंस टाइम ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन एक स्ट्रेट लाइन आए, इसका मतलब यही है कि जो भी ऑब्जेक्ट की ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है वो कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही है, एक ही स्पीड से मूव कर रही है, उसका स्पीड बदल नहीं रहा है। आप सोच के देखिए, अगर स्पीड बदल रहा होगा तो एक मिनट पे जितना डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया, दूसरे मिनट पे उसने उससे कम या उससे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा। तो ये ग्राफ कुछ मुड़ जाएगी अगर कम डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा, और ये फिर कुछ ऊपर की तरफ मुड़ जाएगी अगर ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा। अगर इस लाइन को सीधे चलना है, इसके लिए ये ज़रूरी है कि स्पीड कांस्टेंट रहे, बराबर रहे, तभी ये लाइन सीधी हो सकती है। और अगर कहीं डिस्टेंस टाइम ग्राफ में ये लाइन आपको सीधी दिखे, इसका मतलब यही है कि जिस भी ऑब्जेक्ट की ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है उसका स्पीड कांस्टेंट रहा होगा, फिक्स्ड रहा होगा। However, if the speed of the object keeps changing, the Graph can be of any shape. अगर स्पीड चेंज कर रही है बार बार ऑब्जेक्ट की तो ग्राफ किसी भी शेप का हो सकता है, ये लाइन किधर भी जा सकती है, कम या ज़्यादा होगी तो। स्पीड अगर हर मिनट कम या ज़्यादा होगी तो ये ग्राफ का शेप कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो I hope आपको ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ को प्लॉट करना और ये स्ट्रेट है इसका क्या मतलब है, ये सारी बातें अब क्लियर होंगी। तो ये वाला रिप्रेजेंटेशन है जो 8:30 वाली रीडिंग थी जब वो लोग पिकनिक पे जा रहे थे, 2 घंटे में पिकनिक पहुंचे थे, 40 किलोमीटर पर आवर से उनकी बस मूव कर रही थी, उसका ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। ये भी स्ट्रेट लाइन है, इसका यही मतलब है कि बस कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही थी, लेकिन आमतौर पर ऐसा होता नहीं है, बट हम मान के चल सकते हैं। अब यहाँ कुछ स्केल के बारे में और बात है कि generally the choice of scale is not as simple as in the example given in figure 13.12 and 13। तो जिस तरह स्केल यहाँ इन दो इमेजेस में चूज किया गया है कि एक सेंटीमीटर को एक मिनट दिखाएंगे और डिस्टेंस वाले केस में एक सेंटीमीटर को एक किलोमीटर दिखाएंगे, तो स्केल का चॉइस हर समय इतना आसान नहीं होता, स्केल को चुनना हर समय इतना आसान नहीं होता। We may have to choose two different scales to represent the desired quantity on X axis and the Y axis. तो हमें कुछ अलग स्केल भी चूज करना पड़ सकता है अगर हमें कुछ ज़्यादा बड़ी या कुछ और तरह की क्वांटिटीज रिप्रेजेंट करनी है अपने ग्राफ पे, क्योंकि जो लिमिटेशन है हमारे साथ वो ये है कि ग्राफ पेपर का साइज हमारे पास फिक्स्ड है, उसी में हमें जितनी भी बड़ी क्वांटिटी हो उसे एकोमोडेट करना है, उसे फिट करना है। Let's say अगर 5 लाख किलोमीटर्स की बात है, किसी तारे के मोशन के बारे में हम बात कर रहे हैं, किसी स्टार के मोशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो ग्राफ पेपर पे दिखाना होगा उतना बड़ा डेटा, उतने बड़े डिस्टेंस को दिखाना होगा। तो फिर हम स्केल अकॉर्डिंगली चूज करेंगे कि भाई हम एक सेंटीमीटर में 1 लाख किलोमीटर को मान रहे हैं अब की बार, है ना। Let us try to understand this process with an example. तो इन्होंने एक दूसरा एग्जाम्पल दिया है, आइए देखें इस स्केल वाली चीज को समझने के लिए। Let us again consider the motion of the bus that took Paheli and her friends to the picnic. एक बार और उसी बस के बारे में सोचिए जो पहेली को पिकनिक पे लेके गई थी। The distance covered and time taken by the bus as shown in table 13.5. 13.5 वाले टेबल में जो भी टाइम टेकन और डिस्टेंस ट्रेवल्ड था पहेली वाली बस का वो ये था। टेबल 13.5 यही है। The total distance covered by the bus is 80 kilometre. कुल डिस्टेंस बस ने 80 किलोमीटर का ट्रेवल किया। If we decide to choose a scale 1 kilometre equal to 1 centimetre, we shall have to draw an axis of length 80 centimetre. ध्यान दीजिएगा इस वाली लाइन पे, इन्होंने कहा कि अगर हम चुने कि एक सेंटीमीटर एक किलोमीटर को रिप्रेजेंट करेगा हमारे ग्राफ पेपर पे, तो अगर हमें 80 किलोमीटर को दिखाना है तो 80 सेंटीमीटर की एक्स एक्सिस हमें चाहिए होगी। अगर एक सेंटीमीटर एक किलोमीटर को रिप्रेजेंट करेगा तो 80 किलोमीटर को दिखाने के लिए हमें 80 सेंटीमीटर की एक्सिस चाहिए ऑब्वियसली। लेकिन हमारी कॉपी की जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो मुश्किल से 15 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर की होती है। ग्राफ पेपर में पेपर की भी जो चौड़ाई होगी वो 15-20 सेंटीमीटर के अलोंग होगी। तो 80 सेंटीमीटर का पेपर तो होगा नहीं हमारे पास generally, graph paper in particular. तो फिर हमें 80 किलोमीटर को दिखाने के लिए एक छोटा स्केल चूज करना चाहिए जिसमें 80 किलोमीटर एडजस्ट हो सके हमारा, अट सके हमारा। This is not possible on a sheet of paper. तो ये 80 सेंटीमीटर वाली चीज़ तो पॉसिबल नहीं है एक पेपर पे। On the other hand a scale of 10 kilometre equal to 1 centimetre would require an axis of length only 8 centimetre. लेकिन एक सेंटीमीटर में अगर मैं मान लूं कि 10 किलोमीटर को मैं दिखा रहा हूं, एक सेंटीमीटर ग्राफ पेपर पे मेरे 10 किलोमीटर को रिप्रेजेंट करता है, तो हमें 80 किलोमीटर दिखाने के लिए 8 सेंटीमीटर की ही जरूरत पड़ेगी, जो कि बड़ी आसानी से फिट हो सकता है हमारे ग्राफ पेपर में। This scale is quite convenient, तो ये काफ़ी आसान होगा, ये वाला स्केल काफ़ी आसान है। However the graph may cover only a small part of graph paper. लेकिन ये जो 8 सेंटीमीटर है ये काफ़ी कम है, ये हमारे ग्राफ पेपर का काफ़ी छोटा सा हिस्सा कवर करेगा, काफ़ी छोटा सा ग्राफ बनेगा हमारा। Some of the point to be kept in mind while choosing the most suitable scale for drawing a graph are. तो ग्राफ बनाते वक्त किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, ग्राफ के स्केल को चूज करते वक्त किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, वो बातें कुछ यहाँ हैं। The difference between the highest and the lowest values of each quantity. कितनी ज़्यादा क्वांटिटी को हमें रिप्रेजेंट करना है, सबसे बड़ी जो क्वांटिटी है और सबसे जो छोटी क्वांटिटी है जिसे हमें अपने ग्राफ पेपर पे दिखाना है, उसका डिफरेंस क्या है, उनका अंतर कितना है। इस हिसाब से हम स्केल को डिसाइड कर सकते हैं कि हम अपने ग्राफ पेपर का फुल यूटिलाइज कर सकें। The intermediate values of each quantity so that with the scale chosen it is convenient to mark the values on the graph. जो भी वैल्यूज़ हमें रिप्रेजेंट करनी है वो वैल्यू आसानी से हम डिटरमाइन कर सकें, आसानी से हम डिनोट कर सकें ग्राफ पे, इसका भी हमें ध्यान रखना है। Utilize the maximum part of the paper on which the graph is to be drawn. अब हमने कोई बहुत छोटा स्केल चूज कर लिया, जैसे कि एक सेंटीमीटर टेन किलोमीटर्स को रिप्रेजेंट कर रहा था इस पिछले वाले केस में, तो काफ़ी छोटा ग्राफ बनेगा हमारा और काफ़ी ज़्यादा ग्राफ पेपर वेस्ट हो जाएगा। तो हमें ऐसा भी नहीं करना है, हमें ऐसा एक स्केल चुनना है जैसे कि मैं मान लूँ कि एक सेंटीमीटर फाइव किलोमीटर्स को रिप्रेजेंट करेगा, तो अब की बार एट्टी किलोमीटर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कितना बड़ा स्केल चाहिए, सिक्सटीन सेंटीमीटर का स्केल चाहिए। सिक्सटीन ये डब्बे चाहिए हमें रिप्रेजेंट करने के लिए, अगर एक डब्बा फाइव किलोमीटर को रिप्रेजेंट करता है तो। तो ऐसा करके हम ग्राफ पेपर का फुल यूटिलाइज कर सकते हैं, ग्राफ पेपर हमारा वेस्ट न जाएगा और एक अच्छा बड़ा सा ग्राफ बनेगा। तो इन कुछ बातों का ध्यान रख के हम अपना स्केल डिसाइड कर सकते हैं कि हमारा ये जो एक सेंटीमीटर है ग्राफ पेपर पे कितनी बड़ी या कितनी छोटी क्वांटिटी को डिनोट करने वाला है। तो I hope scale आपको क्लियर है। ये प्रैक्टिकल बातें जब आप ग्राफ बना के देखेंगे तब।
आपको क्लियर होगा कि कहाँ क्या ज़रूरत महसूस हो रही है और ये बातें हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने अब तक ग्राफ बनाकर नहीं देखा है तो एक बार बनाकर देखिए, एक टेबल को रिप्रेजेंट करने की कोशिश कीजिए। बेहतर होगा ये पहेली वाला टेबल आप रिप्रेजेंट करें। ये टेबल जो 13.5 है इसका ग्राफ एक बार बना के देखिए तो क्या प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, स्केल हम क्यों चूज कर रहे हैं, ये आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो ग्राफ एक ज़रूर बनाइए तो फिर पूरी तरह क्लियर होगा कि ये स्केल क्यों चूज़ कर रहे हैं, कैसे एक अच्छा स्केल हम चुन सकते हैं। आइए अब कुछ आगे की बातें करें। Suppose that you are given a graph paper of size 25 centimetre by 25 centimetre. इस मल्टीप्लिकेशन को क्रॉस को बाई पढ़ते हैं। एक लेंथ को दिखाता है, दूसरा विड्थ को दिखाता है, एक लंबाई को, दूसरा चौड़ाई को दिखाता है। तो 25 सेंटीमीटर बाई 25 सेंटीमीटर का एक ग्राफ पेपर हमें दे रखा है। One of the scales which meets the above conditions and can accommodate the data of table 13.5 could be 5 kilometre equal to 1 centimetre. जैसा मैंने आपको कहा कि 10 किलोमीटर को 1 सेंटीमीटर न मान के 5 किलोमीटर मान लें 1 सेंटीमीटर को, और टाइम के केस में मान लें कि 6 मिनट को रिप्रेजेंट करता है 1 सेंटीमीटर हमारे ग्राफ पेपर का। Can you now draw the distance time graph for the motion of the bus. अब हमें ग्राफ पेपर पे इस स्केल को कंसीडर करते हुए ये ग्राफ बनाना है जो कि टेबल 13.5 का है। Is the graph drawn by you similar to shown in 13.13। तो स्केल आप कुछ भी चूज करें, ग्राफ जैसा बना है वैसा ही बनेगा। अगर स्ट्रेट लाइन ग्राफ बना है तो आप स्केल कुछ भी चूज कर लें, ग्राफ स्ट्रेट लाइन ही बनेगा। Distance time graph provide a variety of information about the motion when compared to the data represented by a table. Distance time graph से मोशन के बारे में काफ़ी ज़्यादा डेटा का पता चलता है अगर इसे हम कंपेयर करें एक टेबुलर फॉर्म में डेटा से। टेबल में जो भी डेटा लिखा गया है इससे ज़्यादा जानकारी हमें मिलती है एक ग्राफ के डेटा से। इसका कारण यह है कि हर पॉइंट पे क्या स्पीड थी या फिर कितना डिस्टेंस ट्रेवल करी थी गाड़ी, ये हमें पता चलेगा। For example table 13.5 gives information about the distance moved by the bus only at some definite time intervals. Table 13.5 में जो भी दिया गया है वो कुछ टाइम इंटरवल के बाद का डिस्टेंस दिया गया है कि आधे घंटे में इतना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया बस ने, यही जानकारी दी गई है। लेकिन वही अगर एक ग्राफ में रिप्रेजेंट करके दिया गया है, इसका मतलब यह है कि किसी भी पॉइंट का अगर हम निकालना चाहें डिस्टेंस कि इस एक पॉइंट पे कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया था बस ने, तो ग्राफ के इस वाले पॉइंट को पकड़ के कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट देख के हम बता सकते हैं कि इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया था बस ने इस एक पॉइंट पे। On the other hand from distance time graph we can find the distance moved by the bus at any instant of time. किसी भी टाइम का हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं कि इस एक पर्टिकुलर टाइम पे बस ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा था। Suppose we want to know how much distance the bus had travelled at 8:15 A M.
We mark the point corresponding to time 8:15 AM. इसमें देखिए 8:15 AM कहाँ होगा, तो ये कुछ यहाँ होगा 8:15, 8 और 8:30 के बीच वाला पॉइंट, इन दोनों को आधा आधा जो बांटता हो पॉइंट, ये 8:15 होगा। इस पॉइंट पे कितना डिस्टेंस ट्रेवल्ड था बस के द्वारा वो हम निकाल सकते हैं। इस पे एक परपेंडिकुलर डॉटेड लाइन ड्रॉ करेंगे और फिर यहाँ से इस पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। ये जो भी पॉइंट होगा ये 8:15 पे डिस्टेंस ट्रेवल्ड दिखाएगा, इस केस में ये 10 किलोमीटर है। तो इसी तरह हम कोई भी पॉइंट चुन लें, वहाँ पे कितना डिस्टेंस ट्रेवल्ड था हम इस ग्राफ में इन डॉटेड लाइंस को ड्रॉ करके निकाल सकते हैं। We mark the point corresponding to time 8:15 AM on x axis. इस फिगर में एक्स एक्सिस पे जैसा इन्होंने यहाँ पे मार्क किया है इस तरह से मार्क कर सकते हैं। Suppose this point is A, उस पॉइंट का नाम ए रखा है। Next we draw a line perpendicular to the x axis और parallel to the y axis at point A. एक लाइन जो ए पॉइंट पे ड्रॉ करी गई है जो एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है, एक्स एक्सिस से 90 डिग्री का एंगल बनाती है, या फिर वाई एक्सिस के पैरेलल है, वाई एक्सिस के बराबर है, समानांतर है, वाई एक्सिस के पैरेलल है। ऐसी एक ये वाली डॉटेड लाइन हमें ड्रॉ करनी है। We then mark the point T on the graph at which this perpendicular line intersects it. Graph पे जिस पॉइंट पे ये लाइन इंटरसेक्ट करती है, ये वाली परपेंडिकुलर लाइन, इस पॉइंट को टी नाम दिया है। Next we draw a line through point T parallel to x axis. इस टी वाले पॉइंट से एक पैरेलल लाइन जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये वाली लाइन ड्रॉ करनी है। This intersects the y axis at point B. तो ये जो नई पैरेलल लाइन हमने ड्रॉ करी, ये डॉटेड लाइन, ये वाई एक्सिस को इस बी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, कट करती है। The distance corresponding to the point B on y axis OB gives us the distance in kilometer covered by bus at 8:15 AM. तो जो भी OB line बनी, ये वाली लाइन, ये जो डिस्टेंस है OB का, ये हमें वो डिस्टेंस देता है जो 8:15 पे बस के द्वारा कवर की गई होगी। How much is the distance in kilometre? तो ये 10 किलोमीटर है, 10 kilometres. Can you now help Paheli to find the distance moved by the bus at 9:45 AM? तो 9:45 वाला पॉइंट पकड़ लेंगे हम। ये 9:30 है, ये 10 है, तो 9:45 ये बीच वाला पॉइंट होगा इसका। तो 9:45 पे यहाँ से एक पैरेलल लाइन वाई एक्सिस के या फिर परपेंडिकुलर लाइन एक्स एक्सिस के ये ड्रॉ करेंगे। ये जहाँ कहीं भी इसको इंटरसेक्ट करेगा, इस पॉइंट से हम एक्स एक्सिस पे यहाँ से फिर एक 90 डिग्री वाला लाइन ड्रॉ करेंगे और ये जो डिस्टेंस होगा हमारा, यही वो डिस्टेंस होगा जो 9:45 पे बस ने ट्रैवल करी होगी। तो इस तरह से डिस्टेंस टाइम ग्राफ बना के हम बता सकते हैं कि किस टाइम पे क्या डिस्टेंस कवर्ड होगा बस के द्वारा। Can you also find the speed of the bus from its distance time graph. इस डिस्टेंस टाइम ग्राफ से क्या आप बस की स्पीड भी निकाल सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस बाई टाइम। कितना टाइम लगा और कितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ। तो यहाँ पे अगर डिस्टेंस की बात करें तो अगर एक घंटे की बात कर लेते हैं, एट टू नाइन की बात कर लेते हैं या फिर नाइन टू टेन की बात कर लें, किसी की भी बात करें तो अगर एट टू नाइन की बात करें तो ये जीरो किलोमीटर से लेकर नाइन पे ये फोर्टी किलोमीटर दिख रहा है अगर लाइन ड्रॉ करें तो। तो एक घंटे में चूंकि ये बस फोर्टी किलोमीटर चल रही है इसीलिए इसका स्पीड फोर्टी किलोमीटर पर आवर हुआ एक घंटे में फोर्टी किलोमीटर। और चूंकि स्पीड कांस्टेंट है, हर घंटे में उतनी ही चल रही है क्योंकि ये जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन है, इसलिए किसी एक घंटे का अगर इंटरवल हम पकड़ लें nine A M to ten A M अगर पकड़ लें तो नाइन ए एम पे ये फोर्टी दिख रही है, टेन ए एम पे सिमिलरली ये एट्टी दिखेगी। ये डिस्टेंस है, एट्टी माइनस फोर्टी करेंगे तो फोर्टी किलोमीटर का डिस्टेंस इसने अगले एक घंटे में कवर किया, इसलिए फोर्टी किलोमीटर पर आवर इस वाले इंटरवल में भी इसका स्पीड रहा। तो ये बस एक कांस्टेंट स्पीड फोर्टी किलोमीटर पर आवर से ट्रैवल कर रही है। तो इस ग्राफ को देखकर, इस डिस्टेंस टाइम ग्राफ को देखकर हम स्पीड का अंदाजा भी लगा सकते हैं, किसी एक गिवन पॉइंट इन टाइम पे कितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है इसका भी अंदाजा लगा सकते हैं। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया। ये चैप्टर काफ़ी बड़ा हो गया है बट इसे डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए इतना समय ज़रूरी था, और अगर आपने इसे शुरू से यहाँ तक देखा है तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अब भी अगर आपका कुछ सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगले चैप्टर फोर्टीन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।